बहुत दिनों से मेरे पास कमेंट्स आ रहे थे कि make joke of का एक कंप्लीट tutorial बना के डाल दो, जिसमें स्टार्टिंग बेसिक कैरेक्टर मॉडलिंग से लेके एंड सीन एनिमेशन तक का सब कुछ हो, एक ही वीडियो में सब कुछ हो। तो दोस्तों मैं लेके आ गया हूं ये वीडियो। इस वीडियो को मैंने तीन पार्ट्स में बांटा है। पहले पार्ट में मैं कैरेक्टर मॉडलिंग बताऊंगा कि कैसे आप एक कैरेक्टर बना सकते हो। मैंने तीन कैरेक्टर्स बनाए हैं इस वीडियो में। एक आदमी बनाया है, एक उसकी वाइफ बनाया है, मतलब एक लेडी कैरेक्टर, और एक किड कैरेक्टर बताया बनाया है, बच्चा वाला। तो <clears throat> तीन कैरेक्टर्स बनाए हैं। उसका दूसरा पार्ट जो इसमें रहेगा उसमें मैं रिगिंग करना बताऊंगा कि कैसे आप इसमें armature लगा सकते हो, बोन लगा सकते हो और रिगिंग करके animate करा सकते हो। और लास्ट पार्ट इसका जो रहेगा उसमें मैं सीन क्रिएट के बारे में बताऊंगा, सीन कैसे क्रिएट करते हैं, कैसे कैमरा मूव कराते हैं, कैसे lip sync कराते हैं, वॉइस डालते हैं, और कैसे अपने कैरेक्टर को एक परफेक्ट सीन बना के आप यूट्यूब वीडियो बना के पोस्ट कर सकते हो। सब कुछ कवर होगा इस पर्टिकुलर वीडियो में। दोस्तों मैंने टाइम स्टैम्प भी नीचे डाल दिया है, अगर आप कोई पार्ट स्किप करना चाहते हो और डायरेक्ट अगला पार्ट देखना चाहते हो तो आप वो भी कर सकते हो टाइम स्टैम्प पे क्लिक करके। बट मैं सजेस्ट करूंगा कि आप कंप्लीट tutorial देखो, क्योंकि इसमें मैंने मतलब मैं हर एक tutorial को बहुत बारीकी से समझाता हूं और आप जब थोड़ा भी वीडियो देख लोगे ना तो आपको लगेगा कि यार कंप्लीट देख लेते हैं, क्योंकि बहुत अच्छे से समझाया है। हेलो दोस्तों, मेरा नाम है अनूप, आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल Technicaljhaji. यहां पे मैं हिंदी में एनिमेटेड वीडियोस बनाता हूं, tutorial videos बनाता हूं, यूट्यूब टिप्स एंड ट्रिक्स देता हूं और बहुत सारे टेक्निकल वीडियोस बनाता हूं अलग अलग टॉपिक पे। मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लेना बेल आइकन दबा के, और इस वीडियो को लाइक करना है दोस्तों। मेरा टारगेट है 500 लाइक्स का, मुझे पता है कि आप लोग पहुंचा दोगे। तो चलिए बिना टाइम वेस्ट किए इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं।
तो मैं इस बार जो यूज कर रहा हूँ वर्जन वो है Blender 2.83.0, जो मैंने पिछले बार make joke of का कार्टून कैरेक्टर का दिया था एनिमेशन का पूरा का पूरा tutorial, वो था 2.79 वर्जन पे। तो आप मेरे प्लेलिस्ट में जाके देख सकते हो, लिंक डिस्क्रिप्शन में, और आप मेरे चैनल पे भी जाके देख सकते हो, आएगा आइकन पे भी दिया है और मैं एंड स्क्रीन पे भी लगा दूंगा। तो आप उस 2.79 पे भी जाके चेक कर सकते हो। अगर आप लोग 2.79 पे कंफर्टेबल हैं तो उसके जरिए भी आप बना सकते हो। तो चलो स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले मैं यहाँ पे क्या करूंगा, यहाँ पे सबसे पहले मैं स्क्रीन कास्ट की इनेबल करूंगा। एन दबाया, एन दबाने के बाद मैं यहाँ से स्क्रीन कास्ट की इनेबल कर लिया, ताकि मैं जो भी प्रेस करूंगा अब वो आपको यहाँ पे दिखता रहेगा। ठीक है, अब मैं यहाँ से इस क्यूब जो ऑलरेडी सेलेक्टेड है इसको डिलीट कर दिया है, डिलीट दबा के। उसके बाद शिफ्ट ए दबाया, शिफ्ट ए दबा के मैश लिया, मैश में यूवी स्फीयर, यूवी स्फीयर में आप उसके बाद अपने नंबर पैड पे वन दबाइए। वन दबाने के बाद बाद आप जो है ये फ्रंट में आ जाओगे अपने यूवी स्फीयर के। अगर आपके Laptop में नंबर पैड नहीं है आपका कीबोर्ड पे, तो आप उसका जो टैब के ऊपर वाला बटन होता है उसको भी दबा के आप ये नंबर जो है, जो भी की आपको प्रेस करना है वो आप यहाँ से सेलेक्ट कर सकते हो। जैसे कि अभी मैंने वन दबाया था, ठीक है, मैं स्किप दबा के से हट जाता हूँ। अब इसके बाद, अभी इस पार्ट के बाद आप क्या करोगे, आप जाओगे यहाँ पे वायर फ्रेम मोड में। यहाँ जाने के बाद आपका ये इस टाइप से हो जाएगा। इसके बाद आपको टैब दबा के चला जाना है एडिट मोड पे। आप यहाँ से भी एडिट मोड पे टॉगल कर सकते हो। इसके बाद जो मेरा काम है वो ये है कि इसकी इस जो ये नीचे वर्ष ये जो वर्टिसेस है सारे, इसको सेलेक्ट करना है। इसके बाद आपको ई दबा के इसको थोड़ा सा नीचे लाना है। नीचे लाने के बाद उसके बाद एस दबा के इसको थोड़ा सा इस टाइप से आप छोटा कर दीजिए। फिर ई दबाइए, थोड़ा और नीचे करिए और इसको थोड़ा और नीचे करने के बाद इसको हल्का सा इसको बड़ा करिए। फिर ई दबाइए और इसको थोड़े दूर तक लंबा सा खींच लीजिए, इतना टाइप से ठीक है। अब उसके बाद टैब दबा के आप वापस आ जाइए अपने ऑब्जेक्ट मोड पे। दोस्तों अब हमको इसका नीचे का पार्ट बनाना है, तो उसके लिए आप क्या करोगे, आप फिर से एक जो है आप अपना मैश में जाके यूवी स्फीयर ले लो। यूवी स्फीयर लेने के बाद उसको आप फ्रंट अपने फ्रंट नंबर ये नंबर पैड से वन पे आ जाओ। उसके बाद आप जी दबाओ, जी दबा के आप जेड डायरेक्शन में इसको नीचे ले आओ, ठीक है। यहाँ लाने के बाद इसके बाद आपको क्या करना है, इसको एस दबा के जेड डायरेक्शन में इसको स्केल करना है इस टाइप से, ठीक है। आप देख लीजिए कैसे करना है, थोड़ा सा हिसाब से आप कर सकते हैं। और इसको मैं ऐसे करके इसको एडजस्ट कर दिया। अब क्या करते हैं, शिफ्ट एस दबा के शिफ्ट जेड डायरेक्शन में इसको थोड़ा सा कुछ इस तरीके से स्केल कर देते हैं। इसमें क्या होगा कि एक्स और वाई डायरेक्शन में ये जो है ये फैला है, लेकिन ये जेड डायरेक्शन में नहीं जाएगा। उसका जी दबा के थोड़ा सा आप अपने अकॉर्डिंग एडजस्ट कर लेना इसको इस टाइप से, जी जी और जेड डायरेक्शन में इसको स्केल कर लेना, ठीक है। तो अब हम हाथ बनाएंगे। हाथ बनाने के लिए फिर से शिफ्ट ए दबाइए, मैश लीजिए और यहाँ पे लीजिए एक सिलेंडर। सिलेंडर को लेने के बाद इसको आपको आर नाइन्टी पे rotate करना है और इसको आपको सिलेंडर को सेलेक्ट करके इसको आ, ऐसे कुछ एक्स डायरेक्शन में ले जाना है और इसके बाद स्केल करना है। इसको स्केल करिए, सीधे सीधे इसको छोटा करिए और इसको एस डायरेक्शन में फिर ऐसे करके थोड़ा बड़ा कर लीजिए। इस टाइप से आपको कुछ करना है। अब उसके बाद आप जी दबा के इसको पहले नीचे लेके आइए। नीचे लेने के बाद इसको फिर जी दबा के एक्स डायरेक्शन में इसको यहाँ पे हम इसके अंदर डाल देंगे। इसके बाद थोड़ा सा इसको हम रोटेट भी करना है आर दबा के, ठीक है। इस टाइप से आपका कुछ हो गया। अब आपको क्या करना है, इसके अंदर आपको जाना है एडिट मोड पे। एडिट मोड पे जाने के बाद आप देखो वर्टिसेस सेलेक्टेड है, तो आप यहाँ पे जाके फेस सेलेक्ट करो, यहाँ पे क्लिक करो, वन दबा के इधर आ जाओ। इसके बाद आप ई दबा के आपको थोड़ा एक्सट्रूड करना है, उसके बाद आर दबा के आपको इसको थोड़ा सा इस तरह से रोटेट करना है, ठीक है। और ये आपको मल्टीपल बार करना है ताकि ये एक हैंड का शेप ले ले, ठीक है। तो इस टाइप से हम कर लेते हैं। इस टाइप के इतने करने के बाद आप एक काम करो, थ्री दबा के नाइन दबाओ तो आप यहाँ पे आ जाओगे। इसके बाद आपको क्या करना है, आपको अब इसको थोड़ा सा पीछे की तरफ लेना है, तो आप फिर ई दबाओ, हल्का सा इसको नीचे लो, उसके बाद आर दबा के इसको ना इस टाइप से कुछ करो ऐसे, ठीक है। फिर ई दबा के लो और आर दबा के इसको थोड़ा सा ऐसे रोटेट करो। अगर बहुत ज़्यादा है तो कंट्रोल जेड आप कर सकते हो, अगर आपको लगता है कि बहुत ज़्यादा हो गया तो आप हल्का सा कंट्रोल जेड करके फिर से दोबारा लेके आप ट्राई कर सकते हो। जैसे मुझे ऐसा लगा था कि यार थोड़ा ज़्यादा ही रोटेट हो गया, तो फिर मैंने कंट्रोल जेड कर दिया। अब इतना करने के बाद हमारा हाथ कुछ पीछे को तो जा रहा है, इसके बाद हम फ्रंट में आ जाएंगे और इसके बाद हमको अब हमारे हाथ को आगे को लाना है, राइट। तो उसके लिए फिर से आपको ई दबाना है, थोड़ा सा नीचे लाना है, आर दबाना है बस। अब अब ई दबा के इसको मैं थोड़ा सा बड़ा कर लेता हूँ और ठीक है। और इसको अगर आप जी दबाओगे तो जी दबा के इसको थोड़ा सा ऐसे करके एडजस्ट कर सकते हो। अब क्या करना है, अब आपको ऐसे करना है कि इसको थोड़ा सा ई दबाइए और थोड़ा बड़ा कीजिए इसको, ठीक है, कुछ ऐसा। और उसके बाद इसको एस दबा के स्केल कर दीजिए, ठीक है। फिर थोड़ा सा ई दबा के बड़ा कीजिए और एस दबा के इसको पूरा, एस दबा के पूरा ही स्केल कर देना है इस तरीके से। अगर आप चाहो कि थोड़ा और बड़ा करके करूं तो आप ई दबा के हल्का से निकाल सकते हो और अब जाके एस दबा के पूरा स्केल कर सकते हो। तो ये आपका पूरा स्केल हो गया। अब ऑब्जेक्ट मोड में आ जाइए। तो दोस्तों आप देखिए कि ये हमारा एक हाथ तैयार हो गया है, ठीक है। अब दोस्तों इसका एक हाथ तैयार हो गया है, अभी दूसरा हाथ बनाना है तो हम दूसरा हाथ के लिए इतनी मेहनत नहीं करेंगे, हम सिर्फ एक मिरर मॉडिफायर यूज कर लेंगे तो दूसरा हाथ बन जाएगा, लेकिन वो हम बाद में करेंगे। उससे पहले हम एक पैर बना लेते हैं। तो पैर बनाने के लिए सबसे पहले हमको ना कुछ फेसेस इसके डिलीट करने पड़ेंगे बॉडी के, तो इस पे क्लिक कर लेते हैं। क्लिक करने के बाद आप जो है यहाँ पे एडिट मोड में जाओ। एडिट मोड में जाने के बाद यहाँ पे वायर फ्रेम क्लिक कर लो ताकि आपको पीछे का भी दिखता रहे। इसके बाद थोड़ा सा इसको हम जूम करके इतने को सेलेक्ट कर लेते हैं। इसको सेलेक्ट करने के बाद राइट क्लिक करेंगे और यहाँ पे आपको दिखेगा, सॉरी आप डिलीट दबाओ। डिलीट दबाने के बाद आपको दिखेगा फेसेस, तो ये फेसेस मैंने डिलीट कर दिए। अब आप यहाँ से इतने नीचे वाले एज को ये सारे सेलेक्ट करो, उसके बाद एक्सट्रूड करो थोड़ा सा, एक्स जेड डायरेक्शन में थोड़ा सा ऐसे, ठीक है। इसके बाद आप इसको स्केल कर लो इस टाइप से, ठीक है। इस टाइप से आप स्केल कर सकते हो इसको, ऐसे करके स्केल कर लो। उसके बाद आप वापस जो है ऑब्जेक्ट मोड में आ जाओ, वायर फ्रेम से हट जाओ, ठीक है। इतना करने के बाद दोस्तों आपको क्या करना है, आपको इसके बाद एक यहाँ पे फिर से शिफ्ट ए दबा के मैश में जाके सिलेंडर लेना है। सिलेंडर लेने के बाद इस सिलेंडर को जी दबा के और जेड डायरेक्शन में नीचे ले आना है, ठीक है। ये करने के बाद आप क्या करोगे, एस दबा के स्केल करोगे, इसको एकदम छोटा कर दोगे और एस दबा के जेड डायरेक्शन में इसको थोड़ा बड़ा करोगे। अब आपने देख लेना कि कैरेक्टर का पैर कितना रखना है उस हिसाब से, ठीक है। इसके बाद इसको आप जी दबा के इसको एडजस्ट कर सकते हो इसके अंदर, ठीक है। आप चाहो इसकी साइज थोड़ी सी और बड़ी कर सकते हो, तो इससे आपका थोड़ा सा लगेगा कि हाँ ठीक है, इस टाइप से। अब दोस्तों इसको ना शेड मतलब स्मूथ कर लेते हैं। तो आप इस पूरे कैरेक्टर को सेलेक्ट कीजिए। इसको सेलेक्ट करने के बाद वायर फ्रेम में जाके भी आप एक बार इसको सिलेक्शन कर सकते हैं। इस पूरे को सेलेक्ट कर लिया, ठीक है। और इसके बाद आप इस पे राइट क्लिक करके शेड स्मूथ कर दीजिए, तो सारे के सारे स्मूथली शेडिंग हो गई, ठीक है। आप देखो ये सब स्मूथ हो गया। दोस्तों ये हमारा कैरेक्टर का जो है मतलब बेसिक मॉडल रेडी हो गया है, ठीक है। अब दोस्तों इसी से आ, हम जो है ना मल्टीपल मॉडल्स बना सकते हैं। मान लीजिए हमको दो मॉडल चाहिए, इनफैक्ट हमको तीन मॉडल चाहिए, एक आदमी, एक उसकी वाइफ और एक उसका बच्चा अगर चाहिए, ठीक है। तो हम इसी को क्या करेंगे, सारे को सेलेक्ट कर लेंगे, ठीक है। उसके बाद शिफ्ट डी दबा के, शिफ्ट डी दबा के इसको डुप्लीकेट कर लेंगे और इसको हम यहाँ रख लेंगे, ठीक है। इसी तरह से अगर एक और चाहिए, शिफ्ट डी दबाइए और इसी से इसको डुप्लीकेट करके यहाँ रख लीजिए, ठीक है। इस टाइप से आप तीनों बना लिए और तीनों में थोड़े बहुत एडिटिंग करके आप जो है इसको आ, मतलब अच्छा सा कैरेक्टर का पूरा सेटिंग कर सकते हो। तो इससे हमारा टाइम बहुत ही बच जाएगा, हमें कैरेक्टर बनाने की जरूरत नहीं पड़ेगी, राइट। फिलहाल हम अभी इस अपने इस वाले कैरेक्टर पे काम करते हैं। तो दोस्तों इस पे काम करने के लिए अब हमको आ, कलर करना है, अपने कैरेक्टर पे कलरिंग करनी है। तो उसके लिए सबसे पहले हम जो है ना लाइट सेलेक्ट करते हैं। लाइट सेलेक्ट करने के बाद इसको हम यहाँ रेंडर व्यू में चले जाते हैं। तो हम रेंडर व्यू में आ गए। अब इसको हम लाइट को थोड़ा सा जी दबा के इसको कुछ यहाँ पे हम रख देते हैं, ठीक है। यहाँ से हम लाइट की प्रॉपर्टी पे जाते हैं और यहाँ से सन सेलेक्ट कर लेते हैं और यहाँ इसकी वैल्यू कुछ सेवन के आसपास रख देते हैं। अब हम इस पे डबल आर क्लिक करके इसको यहाँ पे रखते हैं, ठीक है।
तो चलिए दोस्तों, अब हम अपने कैरेक्टर्स को कलरिंग करते हैं, ठीक है। तो सबसे पहले मैं इस कैरेक्टर पे आ जाता हूँ, ये जो सामने वाला है, ठीक है, और इस पे हम इसका फेस सेलेक्ट कर लेते हैं। इसके बाद हम यहाँ पे जाएंगे मटेरियल पे, यहाँ पे न्यू सेलेक्ट करेंगे, यहाँ पे डिफ्यूज करके कर देंगे ताकि ये शाइन ना करे, ठीक है। उसके बाद हम यहाँ से कलर ले लेंगे और कोई भी कलर एक हम इसको दे देंगे। मान लीजिए ये एक कलर हो गया जो हमने इसको दे दिया। अब दोस्तों इसको हमको मुंह बनाना है, इसका मुंह भी बनाना है, तो हम एक काम करते हैं, इसका टैब में जाते हैं, अ, मतलब ये एडिट मोड में। इसके बाद हम इसके फेसेस को सेलेक्ट कर लेते हैं। तो ये देखिए मैं एक दो तीन चार फेसेस को सेलेक्ट कर लेता हूँ। यहाँ से पहले सेलेक्ट करना पड़ेगा, ठीक है। इसको सेलेक्ट करने के बाद राइट क्लिक करिए और सब डिवाइस सरफेस करिए, फिर इसके बाद फिर से इसको सेलेक्ट करिए, ठीक है। इसके बाद आप जो है यहाँ पे एक मटेरियल ऐड करिए, यहाँ पे प्लस करके ऐड करिए, इसमें न्यू में जाइए, इसमें आप यहाँ पे जाइए और इसको भी डिफ्यूज कर दीजिए ताकि ये शाइन ना करे, और इसका कलर पूरा ब्लैक कर दीजिए आप, ठीक है। इसको असाइन कर दीजिए। तो देखिए दोस्तों इसका मुंह बन गया है, ये ऑब्जेक्ट मोड में आप देख सकते हो इसका मुंह बन गया है, राइट। तो अब हमें इसे इसका आई बनाना है। तो आई बनाने के लिए हम यूवी स्फीयर का यूज करेंगे। शिफ्ट ए दबा के मैश में जाके हम यूवी स्फीयर लेंगे और इसके बाद इसको एस दबा के छोटा कर लेंगे, ये इतना कुछ छोटा कर लेंगे। इसके बाद जी दबा के यहाँ ले जाते हैं, ठीक है। उसके बाद आप थ्री प्रेस कीजिए, ये कुछ यहाँ है, फिर जी दबा के इसको आप इधर करके बाहर ले आइए, ठीक है। ये आपका कुछ ज़्यादा ही बाहर आ रहा है। अब इसके बाद आपके एस वाई करके इसको इस तरीके से आप पतला कर लीजिए, एकदम पतला कर लीजिए, ठीक है। इस तरीके से पतला करके आपको इसको क्या करना है, इसके फेस पे एडजस्ट करना है, ठीक है। आर दबाइए इसको कुछ ऐसे, और इसको आप जी दबा के अंदर को एडजस्ट करने की कोशिश करिए, और आपको आर दबाना है, एडजस्ट करना है आपको। ये लीजिए, तो ये हमारा एडजस्ट हो गया, आप देख सकते हैं एडजस्ट हो गया। अगर थोड़ा बहुत आपको कसर लगता है तो आप ये वायर फ्रेम मोड में जाके चेक कर सकते हो। अगर कहीं भी हल्का सा आपको लग रहा है कि ये बाहर है तो आप इसको हल्का सा अंदर करने की कोशिश कर सकते हो और रोटेट करके इसको एडजस्ट कर सकते हो, ठीक है। अब इसको भी एक कलर दे देते हैं, तो इस पे प्रॉपर्टी पे कलर करके और इसको भी आप हम कंप्लीटली ब्लैक कर देंगे।
आप यहाँ पे जाके इसको कम्प्लीटली ब्लैक कर दीजिए। अब क्या करना है, हमको एक और आंख ऐड करना है। अब हम इसको लिए, इसके लिए क्या करेंगे, मिरर मॉडिफायर का यूज करेंगे। यहाँ जाना है मॉडिफायर पे और मिरर पे सेलेक्ट करना है और ये ऑब्जेक्ट में आपको इसको सेलेक्ट कर लेना है। तो ये अपने आप यहाँ पे दूसरा आंख आ गया। अब इसको अप्लाई कर दीजिए। अब दोस्तों हमको इसकी आईब्रोज बनानी है। आईब्रोज जो ये ऊपर लगती है ना, ये बनानी है। तो उसके लिए हम नंबर पैड पे वन पे जाएंगे। वन पे जाने के बाद हम अपना इस फेस को सेलेक्ट करेंगे। आईज को नहीं, ध्यान रखिएगा, फेस को सेलेक्ट करना है। उसके बाद टैब दबाना है। टैब दबाने के बाद आप यहाँ पे आ जाओगे। इसके बाद आपको क्या करना है, आपको इसके बाद अपने इसको ऐसे करके कुछ सिलेक्शन कर लेना है, ठीक है। इसको सेलेक्ट करने के बाद सब डिवाइड, एक और सब डिवाइड। उसके बाद आप इसको कुछ जितना बड़ा आपको लगता है कि इसका आईब्रोज होना चाहिए उतना बड़ा लोगे और सेम सिलेक्शन इधर से भी आप कर लोगे। तो दोनों सेलेक्ट करने के बाद आप मटेरियल पे जाओ और ये जो ब्लैक कलर मटेरियल है इसको सिंपली यहाँ पे असाइन कर दो, ठीक है। तो उसके बाद आप जब इसको हटोगे तो आप देखो इसका आईब्रो भी रेडी हो गया। अब इसका नोज बना लेते हैं। तो उसके लिए हम फिर से टैब में जाएंगे, ठीक है। टैब में चले गए, यहाँ पे हमने सेलेक्ट कर लिया, ठीक है। आप एक्सरे हटा दो, यहाँ सिलेक्शन कर लिया, राइट क्लिक सब डिवाइड, एक और सब डिवाइड, ये यहाँ दो सेलेक्ट कर लिया हमने, ये दो को, ठीक है। और इसको हमने मटेरियल ये ब्लैक वाला असाइन कर दिया। इसके बाद आप जब इसको हटोगे यहाँ से तो देखोगे इसका नोज भी बन गया है। तो आप देख सकते हो कि इसका नोज भी बन गया है। अब दोस्तों हमको इसके बॉडी को कलर देना है, ठीक है। तो इसके बॉडी को आप ऐसे सेलेक्ट कर लो। उसके बाद यहाँ मटेरियल में न्यू जाओ। न्यू जाने के बाद इसका कलर आप दे दो, जैसे कि यहाँ से आप दे सकते हो रेड अच्छा लग रहा है, रेड कलर आप दे दो, ठीक है। अब दोस्तों हम इसके हैंड को कलर करते हैं। तो हैंड के लिए आपको आ, मैं बताऊं तो हैंड के लिए यहाँ तक हमको शर्ट का हाफ शर्ट बना रहे हैं हम इसका। तो यहाँ पे हमारा बॉडी पे शर्ट का ही कलर होना चाहिए और नीचे स्किन का कलर होना चाहिए। तो इसके करने के लिए आप क्या करोगे, हैंड सेलेक्ट कर लिया, अब वायर फ्रेम मोड पे गए और यहाँ पे हम एडिट मोड पे गए। एडिट मोड पे जाने के बाद दोस्तों इसको हमने पूरा ये सेलेक्ट कर लिया यहाँ तक, ठीक है। यहाँ तक हमने सेलेक्ट कर लिया, ये पूरा ही सेलेक्ट होना चाहिए, थोड़ा भी छूट गया तो गड़बड़ हो जाएगा। अब हम वन पे आएंगे और इसको थोड़ा सा एस दबा के थोड़ा बड़ा कर लेंगे, ठीक है। इसको बड़ा करने के बाद अब हम क्या करेंगे, एडिट मोड से हटेंगे और यहाँ पे हम मटेरियल में करेंगे न्यू और यहाँ पे हम आ, इसको एक कलर दे देंगे, अपना स्किन कलर दे देंगे, जो हमने कलर, एक काम करते हैं वायर मोड से हट जाते हैं ताकि पता चले। तो इसको स्किन कलर दे देंगे जो कलर हमने सेलेक्ट किया था स्किन का।
तो ये हमारा स्किन कलर आ गया। अब हम टैब दबा के एडिट मोड में जाएंगे और हम एक ये जो एक और मटेरियल हम लेंगे यहाँ से और इसमें नया दबा के इसको हम रेड ले लेंगे और इसको कर देंगे असाइन। अब देखो आप, आपको दिखेगा कि आपका जो जो कैरेक्टर है उसका यहाँ तक शर्ट बन गया है और यहाँ से उसका अपना बॉडी है, राइट, बॉडी का स्किन है। अब दोस्तों इसका दूसरा हाथ ले आते हैं। तो दूसरा हाथ के लिए के लिए क्या करेंगे आप, आप इस हैंड को सेलेक्ट करिए, यहाँ पे फिर से आपको जाना मॉडिफायर पे, मिरर मॉडिफायर पे जाना है और यहाँ से आपको मिरर मिरर ऑब्जेक्ट में इसको सेलेक्ट कर लेना है। तो ये आपका हैंड आ गया, दो हैंड आपके कैरेक्टर के आ गए। अब आते हैं दोस्तों पैर पे। पहले तो पैर का कलर चेंज करना पड़ेगा, तो सबसे पहले पैर के कलर में भी असाइन करिए और यहाँ पे आप वही स्किन कलर आपको पैर में भी देना है जो स्किन कलर आपका बॉडी का है, ठीक है। तो शायद ये मैच कर रहा है, हाँ यही है। अब इसको असाइन ये देने के बाद उसके बाद आपको क्या करना है, फिर से मॉडिफायर पे जाना है। यहाँ से गए और फिर मिरर मॉडिफायर पे जाएंगे और ऑब्जेक्ट में इसका यही सेलेक्ट कर लेंगे। तो आपके इस देखोगे कि इसके दो पैर भी आ गए, तो आपका ये पूरा कैरेक्टर अब रेडी है। अब इस मॉडिफायर को अप्लाई कर दीजिए, ठीक है। यहाँ पे भी जो आपका मॉडिफायर था इसको अप्लाई कर देना है। तो देखिए दोस्तों किस तरीके से हमने इस पूरा एक कैरेक्टर बना लिया है इसका, ठीक है। ठीक है, तो अब हम male character बना चुके हैं। अब हम एक female character बनाने वाले हैं। ये जो लास्ट वाला कैरेक्टर है इसको हम female character बनाएंगे, ठीक है। तो मेरा प्लान ये है कि ये मेल, ये फीमेल और बीच में उसका बेबी कैरेक्टर, बच्चा, ठीक है। तो अभी हम इसको female character बनाते हैं। तो इसके लिए आप क्या करोगे, इसको भी अभी हमें थोड़ी सी चेंजेस करने हैं इसमें, ठीक है। तो सबसे पहले हमको इसका इसको सेलेक्ट करना है, इसके इसको इसकी इसको एक मटेरियल असाइन करना पड़ेगा हमको। तो मटेरियल के लिए हम यहाँ जाते हैं, ऐड न्यू, चलिए ऐसा ये रख लेते हैं पिंक, ठीक है। तो ये ये कैरेक्टर हमारा हो गया। अब इसके बाद क्या करेंगे हम एडिट मोड में जाएंगे, ठीक है। एडिट मोड में गए, एडिट मोड में जाने के बाद अगला काम जो हमारा है वो है, ये नीचे से हमने आ, इसको सेलेक्ट कर लिया, ठीक है। वन दबा लेते हैं ताकि स्ट्रेट पता चले। तो हमने ये सेलेक्ट कर लिया। इसके बाद हमने इसको सब डिवाइड किया। सब डिवाइड करने के बाद हमने ये जो नीचे वाला है इसको फिर से सेलेक्ट किया और इस पे एक मटेरियल हमें देना है, न्यू डालिए, न्यू करते हैं और न्यू को इसको हमने कर देना है ब्लैक, ठीक है, और इसको कर देना है असाइन। तो आपको देखोगे जब हम एडिट मोड से हटेंगे तो आपको दिखेगा कि इसको भी एक मटेरियल मिल गया है।
ठीक है, फिर से एडिट मोड पे जाते हैं। अगला काम हमारा जो है वो है इसका आई बनाते हैं। तो आई बनाएंगे नहीं, हम क्या करेंगे, ये जो हमारा ऑलरेडी बनाया हुआ कैरेक्टर है ये, इसकी आई को हम सेलेक्ट करेंगे, यहाँ से सेलेक्ट करेंगे और इसको हम शिफ्ट डिलीट दबा के, शिफ्ट, शिफ्ट डी दबा के इसको हम एक्स एक्सिस में मूव करेंगे, इसमें यहाँ पे सेट कर देते हैं। ठीक है, वन दबाइएगा ताकि आपको पता हो। अब आपको इसको एडजस्ट करना है, ठीक है, कि ये आपको पता रहे कि इसकी आइज कहाँ होनी है। तो और ये कैरेक्टर आपका देखो बहुत पीछे चला गया है इसका आइज, तो वो आपको इसके हिसाब से एडजस्ट करना है ताकि वो आगे आ जाए। ठीक है, अब इसको क्या करना है, अब हमारा काम है इसका भी नोज बनाना है। तो हम टैब दबाते हैं, यहाँ पे सब डिवाइड, एक और सब डिवाइड, और यहाँ पे दो को सेलेक्ट कर दिया, और यहाँ पे ये जो मटेरियल है ब्लैक वाला असाइन कर दिया, इसके भी नोज बन गए। अब हमारा काम है लेडीज स्टाइल का इसका, अ, हेयर बनाना। ठीक है, लेडीज स्टाइल का हेयर कैसे बनाएंगे, टैब दबाइए, आप टॉप व्यू में आ जाइए। टॉप व्यू मेरे ख्याल से एट होगा नम पैड में, नहीं तो आप यहाँ से, आ, हाँ नम पैड में एट है, यहाँ जाइए और यहाँ से आपको सी दबाना है। सी दबाने से आपका ये, अ, सिलेक्शन का एक टूल आ जाएगा और स्क्रॉल से ये जो सिलेक्शन का ये पॉइंट है इसको अप डाउन करके आप कर सकते हो। इसके बाद आप इसको जैसे जैसे ऐसे घुमाओगे ये यहाँ पे सब कुछ सेलेक्ट हो जाएगा। ठीक है, उसके बाद हम लेफ्ट, अ, राइट क्लिक करके इसको इससे बाहर आ जाएंगे। ठीक है, और जहां आपको लगता है सेलेक्ट नहीं हुआ वहां पे आप मैनुअली सेलेक्ट कर सकते हैं। इतना होने के बाद आपको साइड से भी इसको सेलेक्ट करना है, तो अगेन सी ही सेलेक्ट करेंगे हम, और ये हम पूरा इतना, तो हमने इनको ऐसा कर लिया। अब इसको हम करते हैं ई दबा के एक्सट्रूड और इसको लेफ्ट दबा के लेफ्ट, अ, राइट क्लिक करके छोड़ देते हैं। अब हम क्या करते हैं, एस दबाते हैं और इसको थोड़ा सा स्केल कर देते हैं अपने अकॉर्डिंग, थोड़ा सा ही करना, ज़्यादा नहीं करना है, इतना। ठीक है, ये करने के बाद आपको क्या करना है, ये जो सेलेक्टेड है ना इसका बस कलर डालना है। ठीक है, तो यहाँ से ब्लैक कलर ऑलरेडी एक है, इसको हम असाइन कर देंगे तो इसमें ब्लैक कलर डल जाएगा। अब देखो टैब दबा के तो अब देखो ब्लैक कलर मिल गया इसको। ठीक है, अब एक, एक और काम करना है मुझे, मुझे एक काम ये करना है कि, अ, ये जो इधर से टैब दबाएंगे तो आप देखो इस इस कॉर्नर्स, ये ये पार्ट, इसको भी हमको ब्लैक करना है, इनको पहले सेलेक्ट करना पड़ेगा। तो मैं क्या करता हूँ, बारी बारी सबको सेलेक्ट कर लेता हूँ। ठीक है, तो ये फ्रंट में सेलेक्ट हो गया है, इसको भी हम मटेरियल असाइन कर देते हैं ब्लैक। अब देखो तो ये हमारा दिख रहा है। और हमारा जो ये ये जो नीचे है ना, इस पे भी करना है हमको। अब इसको गौर से देखोगे ना आप तो आपको दिख जाएगा कि यहाँ पे भी मटेरियल असाइन करना पड़ेगा। तो के बाद इसका भी मटेरियल आप असाइन कर दो ब्लैक। अब आप देखो तो पूरा ही हो गया। अब हम वन पे दबाए, फ्रंट पे आ गया, तो ये हमारे जो है कैरेक्टर बन गया, लेडी कैरेक्टर। अब हमको बनाना है इसका एक बिंदी, यहाँ पे एक हमको बिंदी बनाना है ताकि ये परफेक्ट लेडी बन जाए। ठीक है, तो बिंदी कैसे बनाएंगे, अब क्या करते हैं हम, आ, इसका बिंदी बनाना है। एडिट मोड में हम शिफ्ट ए दबा के एक सर्कल ले लेते हैं, सर्कल को एफ दबाएंगे, सर्कल हमारा फिल हो जाएगा। इसके बाद फेस में हम इसका जो हम अगर टॉप पे जाते हैं, अपर फेस को सेलेक्ट करके ई दबा के थोड़ा सा इसको ऊपर कर लेंगे, बहुत ज़्यादा नहीं करना है, थोड़ा सा करना है। इस पूरे को सेलेक्ट कर लेते हैं, ये नीचे भी आ रहा है, हमको सिर्फ इसको सेलेक्ट करना है, पूरा ही सेलेक्ट हो जाना चाहिए शायद। आपको सारा सेलेक्ट करना है, ये ध्यान रखिएगा, कुछ भी छूट जाएगा तो आपका पंगा हो सकता है। एस दबा के इसको छोटा कर लेते हैं, बहुत छोटा करना है, बहुत ज़्यादा छोटा। और इसके बाद इसको जी दबा के इसको इसके माथे के बिल्कुल सामने लाना है। साइड व्यू से आपने देख लिया, माथे के सामने आ गया। अब इसको रोटेट करना है, आर नाइन्टी, ठीक है क्या, तो एक काम करो, डबल आर से रोटेट कर लो आप, ऐसा कुछ कर लो, ठीक है। इसको और छोटा करो इस दबा के, और इसको फिर जी जेड एक्सेस पे यहाँ कुछ, और जी एक्स एक्सेस पे कुछ यहाँ, फ्रंट व्यू में आ जाओ वन दबा के, थोड़ा सा इसको हम ऊपर ले जाएंगे, तो हम जी एक्स एक्सेस में यहाँ पे बीच में, और जी जेड एक्सेस में थोड़ा सा यहाँ पे, ठीक है। और इसको थोड़ा सा और छोटा करना है। ये होने के बाद, इतना काम होने के बाद इसको हम जी वाई एक्सेस में इसको एकदम यहाँ इसके मत्थे के सामने डालने की कोशिश करेंगे। और उसके बाद आर से इसको हम रोटेट करेंगे ऐसे। रोटेट होने के बाद ये हमारा कोशिश रहेगा कि इसके अंदर एडजस्ट हो जाए। जी दबाओ और इसके अंदर डालने की कोशिश करो। एक बार ये होने के बाद इसको मटेरियल असाइन करना है एक नया, नए मटेरियल पे जाओ, न्यू दबाओ और यहाँ पे लाइटिंग चाहिए तो कोई दिक्कत नहीं है, रहने दो। यहाँ पे कर दो रेड, प्योर रेड। और इसके बाद इसको आपको क्या करना है, असाइन। अभी आप जब टैब दबा के जाओगे तो आप देखोगे कि आपको एक रेड कलर का बिंदी मिल गया। और अगर आप चाहो तो इसको अब रेड करके देखते हैं, ठीक है, और असाइन करते हैं। अब आपका ये प्रॉपर लग रहा है, लेकिन इसका साइज थोड़ा बड़ा लग रहा है, मैं साइज थोड़ा और छोटा करूंगा इसको, इतना ठीक है। और जी दबा के इसको थोड़ा सा कुछ ऐसे यहाँ रख दूंगा, और थोड़ा सा आपको जी दबा के बाहर भी करना पड़ेगा, ठीक है। तो अब ये आपकी, अ, लेडी कैरेक्टर रेडी हो गई है, है ना। अब हम इसके बॉडी को कलर दे देते हैं। तो बॉडी को जस्ट सेलेक्ट करना है, न्यू पे जाना है, यहाँ जाना है बेस कलर पे, और यहाँ पे आप इसकी कलरिंग, मैं तो इसको ये देने वाला हूँ, ठीक है, दे दिया, सिंपल बॉडी हो गया कलरफुल। इसके बाद आपको हमको हैंड पे कलर देना है, हैंड सेलेक्ट करते हैं। हैंड सेलेक्ट करने के बाद हम जाते हैं टैब दबा के एडिट मोड पे, यहाँ पे हम एक्सरे एनेबल कर लेते हैं और इसको हम सेलेक्ट कर लेते हैं जितना हमको चाहिए। एक्सरे एनेबल से ये होगा कि दोनों तरफ सिलेक्शन हो जाएगा, तो हमको जितना चाहिए शर्ट का कलर उतना हम दे सकते हैं। अब मुझे इतना, ये जो पार्ट है ना, इसको नहीं करना है, इसको हम हटा दे रहे हैं, इतना तक रखना है। मुझे एस दबाना है, एस दबा के थोड़ा इसको बड़ा कर लेते हैं, ठीक है। ऐसे गए हम नॉर्मल मोड में, ऑब्जेक्ट मोड में, यहाँ गए, असाइन किया कलर। हम जो फेस का कलर है वही कलर यहाँ हम देने वाले हैं, ठीक है। तो मान लीजिए कि हमारा ये हैंड का कलर हो गया। एडिट मोड पे जाके अब हम इसको एक और कलर देंगे जो कि हमारा शर्ट का कलर रहेगा। इसको हम फिर से यहीं सेलेक्ट करेंगे और असाइन कर देंगे। अब आप जब जाओगे तो आप देखेगा आपको कि आपका कैरेक्टर इतना ही शर्ट पहना हुआ है, ठीक है। अब दोस्तों इसका दूसरा हाथ ले आते हैं, तो उसके लिए क्या करना है, मॉडिफायर में आना है अपन को, या हाथ सेलेक्ट करना है, मॉडिफायर में जाना है, यहाँ पे जाके मिरर मॉडिफायर यूज करना है। उसके बाद इसको यहाँ सेलेक्ट करके कर लेना है, तो दूसरा हाथ यहाँ पे आपको मिल जाएगा। अब उसके बाद पैर की बात करते हैं, तो पैर का भी कलर कर लेते हैं। पैर का भी एक आप मटेरियल ऐड करो और न्यू करो, और पैर का कलर भी आपका बॉडी के स्किन के कलर के जैसा होना चाहिए।
तो मान लो कि ये बॉडी का स्किन कलर हो गया। पैर को सेलेक्ट करो, मॉडिफायर पे जाओ, ऐड मॉडिफायर, मिरर, एंड उसके बाद इसको यहाँ से ये, तो आपके दोनों पैर भी हो गए। इनको असाइन भी करना है साथ साथ, आपको इनके जो मॉडिफायर्स हैं इनको असाइन भी करना है, ठीक है। तो जेंट्स हो गया, लेडी हो गई, दो कैरेक्टर आपके रेडी हैं। अब बच गया हमारा एक बेबी कैरेक्टर, राइट। तो चलो बेबी कैरेक्टर भी हम बना लेते हैं। अभी सेकेंड नंबर वाले कार्टून पे हमें काम करना है। वन दबा के फ्रंट मोड पे आ गए। इसके बाद इस पे इसको सेलेक्ट कर लिया, इसको टैब दबाया, टैब दबा के सबसे पहले हम माउथ बनाएंगे। सेलेक्ट करने के बाद आप यहाँ जाओ, न्यू पे जाओ और सबसे पहले बात इसको करो ब्लैक। लेकिन इससे पहले आप इसका पूरा कलर देना पड़ेगा पूरे मटेरियल को, तो उसके लिए आपको इस पे आ, तो ये कलर हम रखेंगे इस बच्चे के लिए। अब इस बच्चे का कलर दे दिया टैब मोड पे आ, करके। अभी हमको क्या करना है, हमने जो सेलेक्ट किया है ये हमको भी उसका कलर करना है। तो इसको सेलेक्ट किया, फिर से एक और मटेरियल करें और इस मटेरियल पे हमने पूरा ब्लैक कर देना है इसको, क्योंकि हमें माउथ को ब्लैक रखना है और इसको करना है असाइन, ठीक है। अब आप जब इसको हटोगे एडिट से तो आप देख लोगे कि ये आपको ऐसा कुछ दिख रहा है। अब हम इसके आईज लगाते हैं, तो अगेन वही, अच्छा इसका कलर जो है वो डिफ्यूज़ करना था जो मैंने किया नहीं मटेरियल का, क्योंकि देखो शाइनिंग आ रही है, जो शाइनिंग नहीं चाहिए हमको, तो फिर से हमको करना पड़ेगा। हमने डिफ्यूज़ किया तो फिर से सब कुछ हट गया। तो मान लो ये हमारा कलर, ठीक है, तो ये हमारा कलर हो गया और होपफुली कि हमारा मुंह का कलर कोई दिक्कत नहीं है। अब हमको आइज चाहिए, हम इसका ही आइज उठा लेते हैं, इसके बाप वाला आइज। तो इसको लिया और शिफ्ट डी दबाया और इसको यहाँ तक हम लेके आ गए, ठीक है। यहाँ पे लेके आने के बाद आपको बस इसको थोड़ा सा एडजस्ट करना है, ग्रैब कर करके आगे पीछे, ये वाई एक्सिस पे हम ले आए आगे, ठीक है। अब देख लो, अगर कहीं भी आपको लगता है कि ये सही सेट नहीं है तो आप इसको कर लो। मेरे ख्याल से ये परफेक्ट है, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। तो मैं इसे कुछ नहीं करूंगा। इसके बाद अपना काम जो है मेन वो है इसके अगेन नोज बनाना, सेम चीज। तो इसको पूरा सेलेक्ट करो दोनों को, सॉरी फेस सेलेक्ट, दोनों को सेलेक्ट कर लिया और देन यहाँ पे सब डिवाइड, देन इसको फिर से सेलेक्ट कर लिया इन दोनों को, और इसको सब डिवाइड, और इन दोनों को सेलेक्ट किया, और यहाँ पे हमने ब्लैक कलर दे दी, खत्म। तो हमारा इसको, इसके नाक भी मिल गए। अब हमको क्या करना है, अब हमारा काम जो है इसमें इन सब की तरह मेन चीज तो हो गया, हमें इसमें ना बाल बनाने हैं, ठीक है। इसके हम बाल करेंगे। एक का आपने को दिखा दिया मैंने आपको, बाप जो बिना बाल का है, माँ जिसके पास बहुत बड़े बड़े बाल हैं, और ये बेटा जो स्टाइलिश बाल रखेगा, ठीक है। तो तीन अलग अलग तरीके के कैरेक्टर आप एक ही tutorial में सीख रहे हो। तो यार इतनी मेहनत कर रहा हूँ तो यार अभी तक लाइक नहीं किया यार आप लोगों ने, लाइक तो करो कम से कम, सो दैट मेरे को भी मोटिवेशन मिले और वीडियोस बनाने के लिए, है ना। मेरा टारगेट है इस वीडियो पे भी कम से कम 200 लाइक, तो चलो आप लाइक कर ही दोगे मुझे पता है। फिलहाल मैं आपको बताता हूँ आगे, लेकिन उससे पहले मैं इसको सेव कर लूँगा ताकि डिलीट ना हो। अब इतना हो गया, ठीक है। अब अपना काम क्या है, इसको बाल बनाना है हमें। तो बाल बनाने के लिए क्या करना है हमें, टैब दबा के एडिट मोड पे जाना है, फ्रंट पे, टॉप पे चले जाएंगे। टॉप पे जाके इसके बाद आपको सी सेलेक्ट करना है सिलेक्शन के लिए। थोड़ा सा इसको बढ़ा लेते हैं और थोड़ा सा ज़्यादा सेलेक्ट हो गया, इसको हटा देते हैं। सी सेलेक्ट किया और यहाँ पे इसको हमने ऐसे सेलेक्ट कर लिया। तो ये हमारा सारा सिलेक्शन हो गया है, ठीक है। अब हम क्या करने वाले हैं, अब हम इसके हेयर स्टाइल को बनाने वाले हैं। तो हम डी दबा के एक्स, शिफ्ट डी दबा के एक्स डायरेक्शन में इसको ऊपर करेंगे। हमने इसको डुप्लीकेट कर लिया है। अब हम इसके ऊपर काम करेंगे, ठीक है। इसके ऊपर काम क्या करने के लिए हमें सबसे पहले हमें क्या करना है मैं आपको बताता हूँ। तो जस्ट एक लाइक लड़का बनाना है तो उसके लिए कुछ ज़्यादा नहीं करना है, आप बस हेयर का एक स्टाइल ला लो। तो मैं एज सेलेक्ट कर रहा हूँ, यहाँ से एज सिलेक्शन सेलेक्ट किया है और मैं बारी बारी अल्टरनेट एज सेलेक्ट कर लूँगा, बट मेक श्योर कि मैं ये पीछे वाला एज सेलेक्ट ना करूँ, मुझे ये पीछे वाला एज नहीं चाहिए। तो ये हो गया, जस्ट मुझे आगे वाले एजेस चाहिए, ठीक है। तो ये ध्यान रखिएगा आप कि हम जो है आगे सेलेक्ट करेंगे। आप चाहो तो पीछे भी कर सकते हो, आपकी मर्जी है। आपको एक्चुअली लड़के का हेयर स्टाइल बनाना है तो आप जैसे बनाओगे वो कोई प्रॉब्लम नहीं होना चाहिए, ठीक है। तो ये हमने एज सेलेक्ट कर लिया। उसके बाद हम जी दबाएंगे और जी दबाने के बाद इसको कुछ कुछ भी एक स्टाइल टाइप से देना है आपको, जो मतलब you know उसको थोड़ा सा मतलब लगे कि हाँ एक एक स्टाइलिश बॉय है करके कुछ भी। तो ऐसा कुछ हम कर लेंगे। अब क्या करेंगे हम इस पूरे को सेलेक्ट कर लेंगे और इसको हम जी करके इस पूरे को सेलेक्ट करना है हमको, ठीक है। इस पूरे को सेलेक्ट करना है हमको, जो जो सेलेक्ट नहीं हुआ उसको भी सेलेक्ट करना है। ये भी सेलेक्ट नहीं हुआ है, ये भी सेलेक्ट नहीं हुआ है। ये करने के बाद हम जी दबा के जेड डायरेक्शन में इसके ऊपर डाल देंगे, ठीक है। और इसका अब हम कलर डालने वाले हैं वही ब्लैक। तो ये मैंने जस्ट छोटा सा बाल का बनाया है, आप चाहो तो बढ़िया सा बना सकते हो, कुछ ऐसा कुछ नहीं है, वो सब आपके कलाकारी के ऊपर है। तो ये लड़का बन गया, ठीक है। और अब एक काम करते हैं, इसके बॉडी को जल्दी जल्दी हम कलर कर देते हैं। इसको क्या कलर दें लड़के को, लड़के की बॉडी को कलर देते हैं येलो, ओके। और उसके बाद इसके हैंड, अगेन सेम चीज, हैंड के लिए आप क्या करोगे, क्या करने वाले हो हैंड के लिए आप, तो भैया हैंड के लिए आपको ऐसा करना है कि आपको टैब दबाना है और आपको यहाँ से एक्सरे ऑन करना है और जितना दूर आपको चाहिए उतना दूर सेलेक्ट कर लेना है, ठीक है सत। और ये ठीक है, ये होने के बाद कुछ नहीं करना है आपको, जस्ट एस दबा के थोड़ा सा इसको स्केल करना है और टैब दबाने के बाद यहाँ पे मटेरियल डालो और यहाँ पे आप पूरे बॉडी में दोगे इसके बॉडी का कलर। चलो इतने लेके चलते हैं, ठीक है। तो मान के चलते हैं बॉडी कलर है। टैब दबाओ, टैब दबा के बाद आपको फिर से एक मटेरियल लेना पड़ेगा जो कि आपको होगा आपका कपड़ा, राइट। इसको असाइन करना है जस्ट, तो ये देखो ये हो गया आपका। उसके बाद क्या करना है आपको पता है ना, उसके बाद इसको बस सेलेक्ट करना है। यहाँ से एक हमको मॉडिफायर पे जाना है, मिरर मॉडिफायर। उसके बाद इसको हमको यहाँ से असाइन कर देना है। पैर को लेते हैं, पैर में कलर डाल देते हैं पहले तो। कलर हम क्या असाइन करने वाले हैं पैर का, बॉडी का कलर जो है वही थोड़ा सा यस। इसके बाद हम पैर का भी मॉडिफायर यूज़ करते हैं। मिरर गया, मिरर पे जाने के बाद यहाँ से हो गया। तो ये हमने तीन, तीन कैरेक्टर बना लिए खड़े खड़े, राइट। अब इसको क्या करते हैं, हम फाइल पे जाते हैं, यहाँ पे सेव एज पे जाते हैं। सेव एज पे जाने के बाद ये आपका अपना एक फाइल का जगह होना चाहिए, वहाँ पे आप, मैं इसका नाम देता हूँ M J O, M J O S T Y L E C H A R character का मतलब इतना लिख के सेव एज और सेव। तो अभी हमारा कभी भी मैं इसको यूज कर सकता हूँ काम करने के लिए। मैं इनको रिगिंग करके इनको animate करना बताऊं। अभी दोस्तों हम बारी बारी तीनों ऑब्जेक्ट के पास जाते हैं। सबसे पहले आप वन प्रेस करिए नंबर, अपने जो आपका नंबर पैड है की पैड उस पर, और उसके बाद पहले वाले कार्टून पे आ जाते हैं। इसका आप अगर देखोगे कोई भी चीज़ सेलेक्ट करो और आर करोगे तो देखो ये अलग अलग रोटेट हो रहा है, ठीक है। अगर इसको सेलेक्ट करोगे और इसको भी आर करोगे तो देखो ये कैसे हो रहा है। इसको फिक्स करने के लिए, इस सबको एक ऑब्जेक्ट करने के लिए पूरे ऑब्जेक्ट को सेलेक्ट करना है आपको, पूरे ऑब्जेक्ट को, और उसके बाद आपको कंट्रोल जे करना है। कंट्रोल जे करने से क्या होगा कि यह जो आपका जो सामने ऑब्जेक्ट है वो ज्वाइंट हो जाएगा। अब अगर आप इसको आर दबाते हो तो आप ये पूरा ऑब्जेक्ट एज अ ऑब्जेक्ट पूरा एक सिंगल सिंगल कैरेक्टर आपके पास है। इसी तरीके से आपको इसके साथ भी वही काम करना है, ठीक है। और अब इसका पूरा का सेलेक्ट करेंगे दूसरे वाले को और इसको भी कंट्रोल जे कर देंगे तो आपका ये भी ऑब्जेक्ट जो है वो एक सिंगल ऑब्जेक्ट बन जाएगा। अब बच गई है मैडम, मैडम भी आप देखो अलग अलग हैं, इनको सेलेक्ट कर लेते हैं। सेलेक्ट करने के बाद पूरे को सेलेक्ट करना है आपको, पूरे को, ठीक है। उसके बाद कंट्रोल जे कर देना है, तो ये भी आपका मर्ज हो गई। तो अब आपका तीनों के तीनों अलग अलग कैरेक्टर और तीनों का तीनों मर्ज हो गया, इनके हाथ पैर सब, मुंह गर्दन आंख नाक सब मर्ज हो गए, ठीक है। तो दोस्तों इन तीनों में से अब किसी एक पे काम करना है हमको अभी, तो बाकी दो को हाइड कर, कर देते हैं। तो सबसे पहले इसको सेलेक्ट करते हैं और यहाँ से ये जो आई बना हुआ है यहाँ दबा दीजिए, हाइड हो गया। उसके बाद इसको सेलेक्ट करते हैं और इसका वाला ये जो है इसे हाइड कर दीजिए, हाइड हो गया। इस बार सिर्फ ये हमारा बच गया। हम वन दबा के फ्रंट पे आ जाते हैं और इसको बीच में ले लेते हैं, ठीक है। उसके बाद शिफ्ट एस दबाइए, शिफ्ट एस दबाने के बाद आपका कुछ ऐसा आ जाएगा, कर्सर टू सेलेक्टेड कर दीजिए तो ये इसके सेंटर में एक कर्सर बन गया, ठीक है। इसके बाद आपको जो है अब बोन, बोन इंसर्ट करना है इसके ऊपर। अब आप क्या करिए, शिफ्ट ए दबाइए और यहाँ पे नीचे देखिए armature, armature है, armature में आप सिंगल बोन क्लिक करिए। यहाँ पे ऐड करके भी यहाँ से भी आप ये चीज कर सकते हैं। सिंगल बोन क्लिक किए तो एक बोन यहाँ पे इंसर्ट हो गया। इस बोन को देखने के लिए आपको क्या करना है, यहाँ पे ये जो ऑब्जेक्ट डाटा प्रॉपर्टी है यहाँ पे जाना है, व्यू पोर्ट डिस्प्ले पे जाना है और यहाँ पे इन फ्रंट कर देना है। तो इससे ये बोन आपके सामने दिखना शुरू हो जाएगा। आप देख सकते हैं ये बोन इसमें आपको दिख रहा है।
इतना करने के बाद अब हम एडिट मोड में जाते हैं। एडिट मोड में चले गए, इसको ऊपर वाले को आप सेलेक्ट करिए। ऊपर वाले सेलेक्ट करने के बाद ई प्रेस करिए और जेड डायरेक्शन में इसको एक्सट्रूड कर देना है। ये यहाँ पे कुछ एक्सट्रूड इस तरह से करना है। इसके बाद आपको ई करके और इसके बाद इस डायरेक्शन में इसको एक्सट्रूड करना है कुछ यहाँ तक, ठीक है। हमको पूरे हर एक पे ये, जो है बोन डालना है। इसके बाद ई प्रेस करके हमने कुछ यहाँ पे भी एक एक्सट्रूड करेंगे, फिर ई प्रेस करेंगे और एक यहाँ पे भी करेंगे और उसके बाद ई प्रेस करके एक यहाँ पे भी करेंगे। उसके बाद हम थ्री दबाएंगे साइड व्यू में जाने के लिए, फिर नाइन दबाएंगे उल्टे साइड के लिए, ठीक है। इसके बाद आप देख सकते हो कि ये कुछ बोन टेढ़ा मेढ़ा है, ये फिट नहीं बैठा है, तो इसके लिए इसको हमको फिट बैठाना है। तो इसको फिट बैठाने के लिए हम क्या कर सकते हैं, इसको सेलेक्ट करिए। सेलेक्ट करने के बाद इसको हम ग्रैब करिए और इसको ग्रैब करके इसको यहाँ पे ऐसे करके एडजस्ट कर दीजिए। इसको भी सेलेक्ट करिए और जी दबा के इसको एडजस्ट कर दीजिए। इस टाइप से आपको अपने बोन को एडजस्ट करना है। अब हमको दोस्तों ये जो बोन इतने हाथ पे जो लगे हैं इसको डुप्लीकेट करना है ताकि हम इस तरफ जो है सेम लगा सकें। उसके लिए आप क्या करोगे, इसको सेलेक्ट करो सारे को, सब यहाँ से ऐसे करके सेलेक्ट कर लो। अगर कोई अनसेलेक्ट रहता है तो हम शिफ्ट दबा के रखने से उसके बाद उसको सेलेक्ट कर सकते हैं। इस पूरे को ऐसे सेलेक्ट करो और उसके बाद हम शिफ्ट दबा के जो बच गया उसको भी सेलेक्ट कर लेंगे। उसके बाद हम शिफ्ट डी दबाएंगे और हम हमारा एक ये देखो बोन हट गया यहाँ से। उसके बाद फिर वही लेफ्ट क्लिक करके इसको उस जगह पे रख देंगे। अब हम क्या करते हैं, armature में जाते हैं, मिरर में जाते हैं, एक्स ग्लोबल पे क्लिक कर दिया। उसके बाद जी दबा के इसको हम यहाँ पे ले आते हैं और यहाँ पे करके इसको एडजस्ट कर देते हैं। तो दोस्तों इसके दोनों हाथों में अब बोन्स आ चुके हैं। अब दोस्तों इसके सर के लिए भी हमको ऐसे ही बोन डालना पड़ेगा। तो, तो सर के लिए भी हमको बोन डालना है दोस्तों यहाँ पे। तो हमको फिर भी फिर से ये हमारा इसको जो बेस बोन है इसको एक्सट्रूड करना है। तो यहाँ पे हम इसको इसको सेलेक्ट करते हैं। सेलेक्ट करने के बाद ई दबाइए और एक यहाँ तक लेके जाइए जेड डायरेक्शन में, फिर ई दबाइए, फिर जेड डायरेक्शन में गर्दन के लिए यहाँ तक लीजिए। उसके बाद फिर से आपको क्या करना है, फिर आपको ई दबाना है और ये पूरा यहाँ तक जेड अपना दबा देना है। तो अब यहाँ पे सेलेक्ट करते हैं, ये सेलेक्ट किया, ई प्रेस किया और इसको करीब यहाँ तक ले आए, ठीक है। फिर इसके बाद हम ई प्रेस किया और इसको कुछ यहाँ तक ले आए, फिर ई प्रेस किया, इसको हम यहाँ नीचे तक ले आए, ठीक है। अब इस सबको एकदम सेलेक्ट कर लेना है और सेलेक्ट करने के बाद शिफ्ट डी प्लस प्रेस करना है, ये डुप्लीकेट हो गया और इसको छोड़ देना है। फिर वही armature पे जाना है, मिरर एक्स ग्लोबल, और इसको फिर हमको जी दबा के इसको यहाँ पे इंसर्ट कर देना है। दोस्तों इतना होने के बाद आपको क्या करना है, अभी हम ऑब्जेक्ट मोड में आ जाते हैं। ऑब्जेक्ट मोड में आने के बाद आप देखो तो आप देख सकते हो कि बोन्स अच्छे से इंसर्ट हो चुका है, ठीक है। अगर आपको लगता है कि नहीं हुआ है तो आप एक बार देख सकते हो, वायर फ्रेम मोड में भी जाके एक बार देख सकते हो, तो उससे आपको क्लियर हो जाएगा कि बोन्स अच्छे से हुआ या नहीं हुआ। तो वायर फ्रेम मोड में जाके आप क्लियरली विजिबल हो सकता है आपका कि कौन चीज़ कितना, आ, कितना सही से सेटिंग हो पाया है आपके ऑब्जेक्ट में। अब हम वायर फ्रेम मोड, मोड से हट जाते हैं। अभी हम वायर फ्रेम मोड से जब एक बार हटेंगे, यहाँ क्लिक करना पड़ेगा और यहाँ से अब हम ऑब्जेक्ट मोड में जाएंगे। अब क्या करना है दोस्तों, आपको अपना ऑब्जेक्ट सेलेक्ट कर लेना है। ऑब्जेक्ट एक बार सेलेक्ट कर लोगे, उसके बाद शिफ्ट दबा के होल्ड करके रखना है और उसके बाद आपका बोन सेलेक्ट करना है। ध्यान रखिएगा पहले ऑब्जेक्ट सेलेक्ट करना है, उसके बाद बोन सेलेक्ट करना है। और आप क्या करोगे, कंट्रोल पी दबाना है आपको, और कंट्रोल पी दबाने के बाद यहाँ पे लिखा है विथ ऑटोमेटेड ऑटोमेटिक वेट, इस पर क्लिक कर देना है। ये करते ही कुछ इश्यू आ रहा है, इश्यू का आइडेंटिफाई करना पड़ेगा अपन को, इश्यू क्या आ रहा है। तो देख लेते हैं इश्यू क्या आ रहा है। तो ये जो एरर आया है वो जनरली आता है, ठीक है। आप जब भी अपने पहले सबसे पहले काम क्या करना है, बॉडी को सेलेक्ट करना है, उसके बाद शिफ्ट दबा के रखना है और सेलेक्ट करना है अपने armature को। और जब आप एक बार बॉडी सेलेक्ट कर लेंगे और अपने armature को सेलेक्ट करेंगे, उसके बाद कंट्रोल पी दबाना है और विद ऑटोमेटिक वेट करना है। तो ये 100% एक एरर आपको आ सकता है। फर्स्ट गो में बहुत कम चांस है कि ये कैरेक्टर बनाने के बाद आपको आ, जो है ये पेरेंटिंग हो जाए विद ऑटोमेटेड वेट। तो इसको सॉल्व कैसे करेंगे इस प्रॉब्लम को, क्योंकि सॉल्व तो करना है अपन को, काम करना है। तो उसके लिए आप क्या करोगे, उसके लिए सबसे पहले आप बॉडी को सेलेक्ट करो, पूरे बॉडी को सेलेक्ट करना, armature armature सेलेक्ट मत करना, बॉडी सेलेक्ट करना। एक बार बॉडी सेलेक्ट करने के बाद आप जाओ इसमें एडिट मोड पे, एडिट मोड पे बॉडी पूरा सेलेक्ट होना चाहिए, ठीक है। या ऐसे करके सेलेक्ट कर लो या सीधे ए दबाओ। उसके बाद आप क्या करो, मैश में जाओ, मैश में जाने के बाद क्लीन अप पे जाना, क्लीन अप पे जाने के बाद आपको <clears throat> मर्ज बाय डिस्टेंस पे क्लिक करना है। ये करते ही आप देखो ये, ये 64 वर्टिसेस रिमूव्ड ये आ गया, और ये 0.0001 मीटर एम ये इतना डिस्टेंस पे इन्होंने मर्ज किया है, ठीक है। क्या अब इसके बाद मैं ट्राई करता हूँ क्या ये वेट वो ऑटोमेटेड वेट से कर पा रहा है काम, तो मैं टैब दबा के फिर वापस जाऊंगा। ऑलरेडी ऑलरेडी बॉडी सिलेक्टेड है, शिफ्ट दबा के सिर्फ हमारे को अपना आ, ये armature सेलेक्ट करना है, कंट्रोल पी दबाना है और विथ ऑटोमेटेड वे पे क्लिक किया, लेकिन ये फेल हो गया। अभी भी ये सॉल्यूशन सॉल्व नहीं किया अपन को। तो अपन क्या करेंगे, फिर से उस बॉडी को सिलेक्ट करेंगे, टैब दबाएंगे, पूरे को पूरे बॉडी सेलेक्ट करना है अपन को, मैश मैश में जाएंगे, क्लीन अप पे जाएंगे और इस बार भी मर्ज बाय डिस्टेंस पे कर देंगे। लेकिन इस बार जीरो वर्सेस डिलेस हुआ तो उससे काम नहीं बनेगा हमको, हमको वर्टिसेस बढ़ाने हैं तो उसके लिए हम क्या करेंगे, डिस्टेंस को थोड़ा चेंज करेंगे। तो यहाँ से आप डिस्टेंस को चेंज कर लो, तो कुछ ये बारह सौ एटी नाइन, twelve eighty nine vertices को इसने डिलीट कर दिया। मतलब ये सो जो डुप्लीकेट वर्टिसेस हैं और जो इसके डुप्लीकेट कुछ होंगे वो सबको इसने डिलीट कर दिया। अब मुझे एक बार फिर से चेक करना पड़ेगा, टैब दबाओ, उसके बाद आप बॉडी सेलेक्ट ऑलरेडी था और देन आप इसका armature सेलेक्ट करो शिफ्ट दबा के, कंट्रोल पी दबाओ और कर दो। लेकिन अभी भी हम फेल हो गए, हमारा सोल्यूशन अभी भी आ, मतलब ये हमारा अभी भी सॉल्व नहीं किया। कोई बात नहीं, हमको एक्चुअली एक ही ऑप्शन है, यही ऑप्शन है। फिर से टैब दबाएंगे, सेलेक्ट करेंगे, कोई दूसरा ऑप्शन आप लोगों के पास है तो मुझे जरूर बताना, मेरे को तो ये ऑप्शन पता है, ठीक है। मेश पे जाएंगे, क्लीन अप पे जाएंगे और मर्ज बाय डिस्टेंस पे जाएंगे। इस बार थोड़ा सा और बढ़ाएंगे, ठीक है। और इस बार जैसे 200, उस बार 100 था, इस बार दो सौ, दो सौ एक मीटर है। अगर आप इसको चाहो तो इसको थोड़ा सा अपने अकॉर्डिंग, क्योंकि जितना, क्योंकि ये डिफॉर्म हो जाएगा आपका कैरेक्टर में थोड़ी सी चेंजेस आ जाएंगे इसमें, तो कोशिश करो कि आप अपने अकॉर्डिंग कुछ वैल्यू, मतलब कम वर्टिसेस डिलीट में भी आपका काम हो जाए। मान लो मैंने इतना कर दिया, मैं फिर टैब पे गया, इस पर क्लिक किया और फिर शिफ्ट दबा के हमने अपने armature को लिया और विद ऑटोमेटेड वेट किया और ये देखो इस बार हमारा ये हो गया। तो कहने का मतलब यही एक ऑप्शन है। एक्चुअली होता क्या है, तो आपके जो कैरेक्टर है ना, इसमें armature में कोई प्रॉब्लम नहीं होता है, आपका जो कैरेक्टर है उसमें duplicate vertices, duplicate edges, duplicate जो है आ, मतलब फेसेस, ये सब होते हैं इसमें। ये जो ये सब होते हैं ना, ये सब डुप्लीकेट्स होते हैं जो आपको हमको पता भी नहीं चलेगा और लेकिन रहता है। तो ये क्या करता है, उसको कर नहीं पाता है, मतलब ऑटोमेटिकली ले नहीं पाता है। तो इस वजह से हमको ये एक ऑप्शन है जिसको करके हम कर सकते हैं इसमें। लेकिन एक चीज़ है कि जो कैरेक्टर का ना, थोड़ा सा कैरेक्टर का क्वालिटी खराब हो जाता है उससे। आपको मैं दिखा देता हूँ, यहाँ पे जो प्रॉब्लम थी ये आइज में थी मेरे वाले में तो, और अब देखो मेरे आइज, मेरा आइज थोड़ा सा इसका जो है आइज थोड़ा सा खराब हो गया है, आप देख सकते हो। तो ये हो सकता है आपके कैरेक्टर में भी, मेरे में आइज में प्रॉब्लम थी इसलिए आइज खराब हो गई, और मेरे तरह से फॉलो करोगे तो आप में भी आइज में ही प्रॉब्लम होगा। कोई और तरीका यूज करोगे तो कहीं और इशू रहेंगे, ठीक है। तो मेरे में आइज में प्रॉब्लम था। अब क्या कर सकते हो आप, आप ये आइज को या तो आप फिर से इसी पे बनाओ, ठीक है, नया आइज बनाओ यहाँ डाल दो, और या तो मैं सजेस्ट करूंगा कि आप ना जब स्टार्टिंग करो तो आइज बनाओ ही मत, आप डायरेक्ट पहले कैरेक्टर बना लो, उसको ऐसे करके पूरा का पूरा वेट पेंट वो आर, आ, अपना armature को पूरा ऑटोमेटेड वेट से इसको वो कर दो, पेरेंटिंग कर दो, उसके बाद एक आई, दो आई बना के और इसको इसमें एडजस्ट कर दो और फिर इसको ज्वाइन कर दो। तो ये आप एक काम कर सकते हो इसमें, तो उससे आपको ये प्रॉब्लम नहीं आएगी। तो ये टोटली अप टू यू है कि आपके ऊपर है कि आपको कैसे इस पे करना है। लेकिन यार मेरे को यही सॉल्यूशन पता है जो मैंने अभी बताया, आपको कोई और सॉल्यूशन पता है तो प्लीज मुझे कमेंट करिए, क्योंकि हम लोग साथ में सीख रहे हैं, साथ में ग्रो कर रहे हैं, ठीक है। तो अब आगे बढ़ते हैं। तो अब मैं आपको दिखा दूं कि क्या ये सही में मूव कर रहा है पेरेंटिंग करने के बाद। तो हम ऑब्जेक्ट मोड, यहाँ पे हमको बोन सेलेक्ट करना है, ठीक है। बोन सेलेक्ट करोगे तो यहाँ देखो एक पोज मोड करके आ गया। जब इसको क्लिक करोगे और उसके बाद आप किसी चीज को भी हिलाओगे, फॉर एग्जांपल हम इसका गर्दन हिलाना है, आर दबाया, देखो hi hello how are you, इसको आर को डबल दबाया तो कहीं भी कहीं किसी भी एंगल में कैसे भी करके मूव करेगा, राइट। अगर मैं इसको यहाँ से इन फ्रंट को हटा देता हूँ और अब देखो, और भाई क्या हाल है, मैं खाना खाया, तुम्हारा क्या चल रहा है, इस टाइप से कुछ करेगा, राइट। हाथ हटा, हाथ हिला देते हैं, ये देखो hello hello everybody how are you, right. So तो कैसा लगा? मजा तो आया होगा करेक्टर बनाने में, उसको animate कराने में और उसको बोन एंड ऑल दैट। तो आप देख सकते हो मैं कहीं से भी इसको कैसे भी करके घुमा सकता हूँ। यार देखो mjo का कैरेक्टर जो है ना, mjo के कैरेक्टर में ज़्यादा मूवमेंट नहीं रहता है, ठीक है। उनके कैरेक्टर में सबसे अच्छी चीज़ है क्या कि ज़्यादा मूवमेंट नहीं रहता है और बहुत आसान होता है इसको animate कराना। तो क्योंकि हमारा पैर हाथ ये भी नहीं चलता। अच्छा यहाँ पे एक इशू आएगा, मैं आपको दिखाता हूँ, सॉरी क्या हो रहा है ये, ये देखो, ये आपको एक इशू दिख रहा है यहाँ पे, मैं आपको दिखाऊं, आर दबाया तो देखो ये, ये मूव, ये रोटेट नहीं कर रहा है, सॉरी ये बीच से फोल्ड नहीं हो रहा है। ये देखो ऐसे तो पूरा जा रहा है लेकिन ये बीच से फोल्ड नहीं जा रहा है, देखो ये, ये ऐसे हो रहा है। समझ रहे हो मैं क्या कहना चाह रहा हूँ? इसको सॉल्व करने का एक तरीका है अपने पास। उस क्या करेंगे हम इसको यहाँ पे हमको अपने कैरेक्टर को सेलेक्ट करना है, बोन नहीं कैरेक्टर सेलेक्ट करना है, कैरेक्टर, ओके। सो अगर कैरेक्टर सेलेक्ट नहीं कर पा रहे हो आप, पोज मोड से हटना पड़ेगा, ऑब्जेक्ट मोड में जाओ, कैरेक्टर सेलेक्ट करो, उसके बाद एडिट मोड में जाओ, उसके बाद एक कंट्रोल आर दबाओ और ये देखो लूप कट का एक आपको गोल सा आ गया और एक बार उस पर क्लिक किया राइट और देन एक ऐसे करके आ गया और इसको आपको एडजस्ट कर सकते हो। तो मैं जहां जहां जॉइंट्स हैं वहां वहां एक लूप कट लगाऊंगा। तो यहाँ पे भी मैंने एक लूप कट लगाया और यहाँ पे भी लगाया, तो दोनों जगह मैंने लूप कट लगा दिया। तो इससे क्या होगा, अब, अब ये आराम से उस पोजीशन से मुड़ जाएगा। देख लेते हैं, पोज मोड में चलते हैं और अपना armature को सेलेक्ट करो, देन पोज में चलो। अब देखो मुड़ना चाहिए जहां तक मुझे लग रहा है। हेलो, मुड़ गया। अच्छा थोड़ा बहुत आपने देखा हो, एक और चीज है कि इसमें थोड़ा बहुत ये पतला हो जा रहा है, अगर आप देखोगे तो ये पतला हो जा रहा है, ठीक है। इसको हम सोल्व कर सकते हैं वेट पेंट से, या फिर आप यहाँ देखो, चलो यहाँ तो सही चल रहा है, बट कई बार क्या होता है ना कि आपका जो चीज नहीं मूव करना है वो मूव करता है, ठीक है। तो उस केस को आप सॉल्व कैसे कर सकते हो, उसके लिए आपको कुछ नहीं करना है, आपको अपने बोन को बोन को सेलेक्ट करना है, ऑब्जेक्ट मोड में जाओ, बोन को सेलेक्ट कर लो पूरा, ठीक है। बोन को सेलेक्ट करने के बाद बॉडी को सेलेक्ट करो शिफ्ट दबा के, एंड देन यहाँ पे जाके देखो वेट पेंट का ऑप्शन आ रहा है। वेट पेंट का ऑप्शन आते ही आप देखोगे ब्लू कलर है, इसका मतलब इसे मूव नहीं कराना है। और ये जो आपका कलर है नीचे ग्रीन और येलो, ये सब है मूवेबल कलर, तो हमको जितना मूव नहीं कराना है उसको ग्रीन कर देना है। तो इसमें ऑप्शंस हैं अपने पास, यहाँ से वेट्स हैं कि कितना परसेंटेज तक मूव करना है, वो करना है, वेट वेट रखना है। रेडियस मतलब ये जो आप सर्कल देख रहे हो कितना बड़ा रखना है, और स्ट्रेंथ कि कितना कितना स्ट्रेंथ से होना है। और यहाँ पे जो है यहाँ पे आप ब्रश सेलेक्टेड है, इसको मिक्स सेलेक्ट कर सकते हो, ठीक है, ये मिक्स है, या फिर यहाँ पे क्लिक करके आप सब्सट्रैक्ट कर सकते हो अगर आपको वहाँ से हटाना है वेट। और एडिशन भी है, डिलीशन भी है, सब है। देखो इस पे मैं ज़्यादा इसलिए नहीं जा रहा हूँ क्योंकि ये वीडियो मैं ऑलरेडी बना चुका हूँ अपने make joke of के टू सेवन नाइन वर्जन में, और ये ऑलमोस्ट सेम चीज़ है, इसमें कोई नया नहीं है। तो एक बार वो वीडियो जरूर देखना, मेरे टू पॉइंट सेवन नाइन पे make joke of का जो वीडियो है उस पर एक बार चेक करना कि like how to resolve rigging rigging problem, how to how to resolve weight weight painting and वो लूप कट कैसे डालते हैं, ये सब आप देखना, आपको क्लियर समझ में आ जाएगा और आप समझ जाओगे कि हाँ यार कैसे आ, मतलब ये सॉल्व किया जाता है इस चीज़ को। तो अभी हमारा रिगिंग का पूरा का पूरा प्रोसेस खत्म हो गया। अब एक काम और करते हैं, हम animate कराते हैं इसको, लेकिन उससे पहले मैं चाहूंगा कि मैं इसको सेव कर दूं ताकि कभी भी मेरे को ये फाइल मिल जाए। तो अपन को क्या करना है, अभी एक बार थोड़ा सा animate करके मैं दिखा देता हूँ। तो इसके लिए आप देखो, मैं इस की फ्रेम को, एक की फ्रेम है जिसको मैंने जीरो पे सेट कर दिया है। अभी यहाँ पे मेरे को सबसे पहला है कि वो आई दबाना है और आई दबाने के रोटेशन लोकेशन स्केल इस पर क्लिक कर देना है, ठीक है। तो अभी कह रहा है कि नो, कोई मतलब हमने सेलेक्ट नहीं किया, तो मैं एक सेलेक्ट कर लेता हूँ ये। अब आई दबाया, अब क्लिक कर दिया, ठीक है। पहले ऑब्जेक्ट सेलेक्ट करना पड़ेगा हमको, तो पोज मोड से हम जाते हैं ऑब्जेक्ट मोड पे, ऑब्जेक्ट सेलेक्ट कर लेते हैं, ठीक है। अब हम यहाँ पे आई दबाते हैं और रोटेशन लोकेशन स्केल सेलेक्ट कर लेते हैं। देन हम आ, अपना ये पोज मोड पे चले गए। अब एक सेलेक्ट हो गया, ठीक है। उसके बाद क्या करना है आपको, थोड़ा सा आगे आना है और इसको कुछ इस तरीके से, कुछ इस तरीके से डाल के और यहाँ पे आई दबा के फिर रोटेशन लोकेशन कर देना है। बाकी आप चाहो तो यहाँ पे ऑटो वाला इसको इनेबल कर दोगे तो आप जो जो यहाँ पे एक्शन लेते जाओगे वो यहाँ पे आपको बताता जाएगा। आ, वो मतलब एक्शन ये भी लेगा। फॉर एग्जाम्पल अगर आपने इस फ्रेम पे ऐसे रोटेट किया और थोड़े दूर पे जाके ऐसे रोटेट किया और उसी जगह पे आपने ऐसे रोटेट किया, मान लेते हैं, और यहाँ पे जाके आपने वापस कर दिया। फॉर एग्जांपल जस्ट एक बार देखते हैं। अब आप देखोगे तो देखो यहाँ पे ये रोटेट करा इसने, ठीक है। अब उसी पोजीशन पे अपन क्या करेंगे, थोड़ा सा गर्दन को भी हिलाएंगे ऐसे, थोड़ा यहाँ पे जाएंगे ऐसे, थोड़ा और जाएंगे थोड़ा सा ऐसे, अगेन यहाँ जाएंगे थोड़ा सा ऐसे, मान लीजिए, और यहाँ पे आने के बाद ये वापस आ जाएगा इस टाइप से कुछ, ठीक है। तो अब जब वापस करोगे आप तो आप देखोगे तो इस टाइप से कुछ इसने रोटेट किया, ठीक है। मैं अभी जस्ट समझाने के लिए जल्दी जल्दी मैं आपको बताया हूँ, ठीक है, क्योंकि अपने पास जब tutorial बना रहे होते हैं ना तो इतना टाइम नहीं रहता था कि बारीकी चीज, बारीकी से एक एक चीज के बारे में बताऊं, बट ये कोशिश करते हैं हम कि ज़्यादा से ज़्यादा चीज़ें कवर कर सकें ऐसे सिचुएशन में, ठीक है। तो जैसे मैंने इसको भी साथ साथ रोटेट किया और इसको भी रोटेट किया, यहीं से थोड़ा यहाँ गए तो इसको ऐसे रोटेट किया, थोड़ा यहाँ गए तो इसको ऐसे और इसको ऐसे रोटेट किया, इस टाइप से कुछ रोटेट कर दिया। मतलब रोटेशन मेनली ये है कि वो एक्शन क्या करना चाह रहा है ये दिखाना है, या फिर आप अगर चलने का दिखाओगे, मान लो कि, मान लो कि अभी ये बंदा यहाँ है, ठीक है, और मान लो यहाँ पे है और साथ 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 यहाँ पे जब इसने, आ, ये बंदा था उसके बाद आगे यहाँ आके ये थोड़ा सा इस टाइप से, फिर ये मेरे पास आएगा ग्रैब करके इस टाइप से कुछ। अरे ये 90 के कहाँ गया, 90 पे नहीं, यह मेरे पास आएगा ग्रैब करके। तो इस टाइप से कुछ आपको करना है, मतलब वो हर चीज आपको एक साथ ही कंबाइन करना है इसके अंदर और उसके बाद इसको प्ले करना है। फॉर एग्जांपल देखो ये मेरे पास ऐसे करके आ गया और ये बहुत ज़्यादा जा रहा है, तो इसको क्या करूँगा मैं, पहले तो स्टॉप करूँगा और यहाँ पे एंड फ्रेम को कर दूंगा कितना है 20, 25 कर देते हैं। अभी 25 से ज़्यादा नहीं करेगा। अब देखो, hello hello, how are you, how are you. अच्छा ये बोन दिख रहा है ना आपको, तो उसके लिए क्या करो, आप इस बोन पे सेलेक्ट करो, यहाँ जाओ और ये फ्रंट को हटा दो। अब देखो नाच नाच तू नाच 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 तू नाच नाच, डांस करा दो इसको थोड़ा सा, राइट।
इस तरीके से आप फाइनल वीडियो कैसे बनाओगे, कैसे आप अपने कैरेक्टर के अंदर साउंड डालोगे, कैसे आप सीन क्रिएट करोगे, कैसे आपस में दोनों को बात कराओगे, कैसे कैमरा को रोटेट कराओगे, सब कुछ बताने वाला हूं दोस्तों इस वीडियो में। और दोस्तों कैसे बाद में रेंडर करेंगे इसको वीडियो फॉर्मेट में और कैसे वीडियो के साथ साउंड भी आपका रेंडरिंग के साथ आएगा, ये एक एक चीज़ आपको इस वीडियो में पता चलने वाला है।
तो सबसे पहले हम इस जो ये बेबी वाला जो हमारा कैरेक्टर है इसको यहाँ से थोड़ा सा कहीं दूर कर देते हैं, ग्रैब करके कहीं दूर कर देते हैं ताकि ताकि ये हमारे को डिस्टर्ब ना करे। मान लीजिए कुछ इतना दूर कर दिया ताकि हमको डिस्टर्ब ना करे। उसके बाद इस कैरेक्टर को हम जो है कर देने वाले हैं हाइड। तो इसका पहले हम armature को हाइड करते हैं। armature पे क्लिक किया, हाइड किया, फिर इसकी बॉडी को क्लिक किया और इसका बॉडी जहाँ पे भी है, जैसे कि इस armature के नीचे कहीं होगा, इसको हाइड कर दिया। चलो जी, ये हो गया। अब आते हैं हम इन दोनों पे और हमें इन दोनों पे आज आ, सीन बनाना है, ठीक है। मेरा पर्पज है कि इन दोनों पे मैं सीन बनाऊं। तो अभी फिलहाल अभी हम ये लेडी वाले कैरेक्टर को ले लेते हैं। तो सबसे पहले हम इनके armature को हाइड कर दे देते हैं ताकि ये हमको डिस्टर्ब ना करे जब हम इन पे काम कर रहे हों, राइट। तो ये दोनों के armature हो गए हाइड। अब इसको सेलेक्ट करते हैं, वन दबाते हैं, फ्रंट में आ जाते हैं, ठीक है। यहाँ आ गए। यहाँ आने के बाद सबसे पहले हमें क्या करना है, हमें इस पे इस पे शेप की डालना है, इसके मुंह को खुलवाना है, ठीक है। तो उसके लिए आपको क्या करना चाहिए, यहाँ पे जाइए, ये जो है ऑब्जेक्ट डाटा प्रॉपर्टी, यहाँ पे जाके आपने देखा होगा यहाँ पे है शेप कीज। इस शेप कीज पे प्लस का साइन पे क्लिक कीजिए। प्लस का साइन पे क्लिक करते ही यहाँ पे एक बेसिक्स आ जाएगा। बेसिक का मतलब एक बेसिक शेप की, मतलब इसके अंदर एक शेप ऐड हो गया है। अब उस शेप को चेंज कितना करना है वो आप इसको क्लिक करके एक बार और प्रेस करेंगे तो ये आ जाएगा। अब यहाँ पे डबल क्लिक करके आप की वन को कुछ नाम दे दीजिए, जैसे कि मैं लिख देता हूँ टॉक। मैंने टॉक लिख दिया है और मैंने एंटर मार दिया है, तो मैंने इसको रीनेम कर दिया है। अगर आप मान लो कि आईज की मूवमेंट करवाना है तो आप एक और शेप की लोगे और उस पर काम करोगे। अगर आपको आईब्रोज की मूवमेंट करवानी है तो एक और शेप की लोगे, आप उस पर काम करोगे। अर्थात कि जितने भी आपको मूवमेंट करवाने हैं बॉडी के पार्ट को, तो उस पर एक शेप की आपको डालना पड़ेगा। बट मैं जस्ट बेसिक्स आपको बता रहा हूँ, मैं बहुत हाई फाई नहीं करने वाला हूँ, क्योंकि एक तो tutorial लंबा हो जाएगा और दूसरा समझने में भी प्रॉब्लम होगी। तो आप लोग खुद से तैयार करिएगा, बनाइएगा। अगर कहीं कुछ दिक्कत होती है तो मैं हूँ समझाने के लिए, ठीक है। तो इतना करने के बाद आपको क्या करना है, आपको अपने ऑब्जेक्ट के एडिट मोड में जाना है। एडिट मोड में जाने के बाद आप उसके जो पूरा का पूरा शेप है माउथ का, इसको पकड़ के और एस दबा के जेड एक्सेस में इसको ओपन कर लीजिएगा, ठीक है। मान लीजिए मैंने इतना ओपन कर लिया। इसके बाद आप थ्री दबाइए और इस इधर कुछ आ जाइए। अब देखिए इसका शेप बिगड़ा हुआ है, आपको आर दबा के रोटेट कराना है इसको, कुछ इस टाइप से कराना है कि ये खराब ना लगे, ठीक है। तो मैं फिर से एक्चुअली आ गया हूँ किस मोड पे, ऑब्जेक्ट मोड पे। अब यहाँ जो आप देख रहे हो टॉक, टॉक के पास 0.00 है और यहाँ पे वैल्यू भी जो है 0.00 है। ये वैल्यू जब बढ़ेगा ना तो ये अपना मुंह खोलेगा। मैं दिखाता हूँ आपको। टॉक पे क्लिक, वैल्यू पे क्लिक करते हैं और यहाँ पे देखो, ये देखो, और ये वैल्यू जब कम होगा तो ये मुंह बंद कर लेगा। तो हमारा मकसद इतना है कि हमें इसे कम और ज़्यादा करवाना है। कुछ मेरे कैरेक्टर में कुछ इशू है, मुझे लग रहा है कि ये जब मुंह खोल रहा है तो इधर इसके दूसरे तरफ कुछ छांव आ रहा है। कभी और इसको ठीक कर लेंगे। फिलहाल आप शेप के बारे में समझिए और कैसे ये एनिमेशन काम करता है उसके बारे में समझिए, ठीक है। तो आप देखो टॉक पे वन, वन का मतलब इसने पूरा मुंह खोल लिया। टॉक पे जीरो, जीरो का मतलब इसने पूरा मुंह बंद कर लिया, ठीक है। तो आपको अपन को इसी पे अभी काम करना है और इसी से इसको पूरा animate करवाएंगे। तो अब इसमें हम साउंड लाएंगे। साउंड के लिए सबसे पहले इसकी जो वैल्यू है जीरो, ये जो टॉक की वैल्यू है, यहाँ पे आप कर्सर रख के आई प्रेस करो और आई प्रेस करते ही आप यहाँ पे टॉक को सेलेक्ट कर लो पहले, और आई प्रेस करते ही आप देखोगे कि यहाँ पे ये इसका एक कलर चेंज हो गया, कुछ येलो टाइप हो गया, मतलब इसमें शेप की इंसर्ट हो गया है, ठीक है। अब शेप की इंसर्ट होने के बाद आप एक काम करो, यहाँ से एक दूसरी विंडो ले लो, ठीक है। दूसरी विंडो यहाँ से सेलेक्ट कर लो, आ, थोड़ा स्लो है। इसके बाद आप यहाँ पे जाओ, यहाँ पे जाने के बाद आप ग्राफ एडिटर ले लो। ग्राफ एडिटर पे जाने के बाद आप यहाँ की पे जाओ, की पे जाने के बाद आपको आ, लेकिन उससे पहले आप टॉप को सेलेक्ट कर लो, ठीक है। तो यहाँ पे ये आ जाना चाहिए आपका। जब आप ग्राफ एडिटर पे जाओ तो वहाँ पे आपको शेप की दिखना चाहिए। यहाँ पे जो की है इसमें टॉक है, ठीक है, वैल्यू ये दिखना चाहिए। तो ये तभी आएगा जब आप इसमें इंसर्ट कर चुके रहोगे की फ्रेम। अगर नहीं आता है इस पे तो समझ लीजिएगा कि की फ्रेम इंसर्टेड नहीं है, जैसे कि अभी मेरे से हुआ है। तो अभी इतना आने के बाद आप यहाँ पे की में जाओ और यहाँ पे आ जाएगा bake sound to F curve, click करो इसको। और मेरे डेस्कटॉप पे एक साउंड है जिसको मैं यूज करने वाला हूँ, इस साउंड को यूज करने वाला हूँ मैं ऊपर वाले को इस वीडियो में, ठीक है। तो इसको bake sound to F curve आ गया, ये आ गया। इसके बाद आप जब इसको प्ले करके देखोगे तो आपको दिखेगा कि ये मुंह तो खोल रहा है लेकिन आवाज नहीं आ रही, ठीक है। इसको सॉल्व करना है अपन को, तो अपन क्या करेंगे, अब इसमें यहाँ पे क्लिक करेंगे और ग्राफ एडिटर के बदले हम वीडियो सिक्वेंसर खोल लेंगे। इसके बाद हमको ऐड पे जाना है और यहाँ पे जब आना है साउंड, साउंड पे जाने के बाद फिर से आप वही फाइल सेलेक्ट करना है आपको जो फाइल अभी आपने सेलेक्ट किया था, ठीक है। ये करने के बाद आप देखो यहाँ पे साउंड जो है ये ऐड हो गया है। अब जब आप प्ले करोगे,
अजी सुनते हो, अगर मैं वक्त होती तो लोग मेरी कितनी कदर करते ना।
मान लीजिए, तो ये साउंड इसमें हमने डाल दिया, ठीक है। ये साउंड डालने के बाद लेकिन एक प्रॉब्लम है कि ये साउंड, इसका साउंड इसके मुंह से जो लिप्स है और लिप्स और साउंड सिंक नहीं है आपस में, आगे पीछे हो रहा है। तो उसके लिए सिंपल प्लेबैक पे जाना है, नो सिंक को क्लिक करना है, यहाँ पे एबी सिंक पे दबा देना है, ठीक है। तो इसके बाद आप यहाँ पे जाके चेक कर सकते हो। अब
अजी सुनते हो, अगर मैं वक्त होती तो लोग मेरी कितनी कदर करते ना।
हट।
तो आपने देखा कि आवाज और जो इसकी lip sync है और वॉइस है दोनों के दोनों मैच कर गया है, ठीक है, और दोनों अच्छे से आपस में सिंक हो गए हैं।
अजी सुनते हो, अगर मैं वक्त होती तो लोग मेरी कितनी कदर करते ना।
हट, लोग
तो देखिए दोस्तों ये कुछ इतने दूर के बाद दूसरा कैरेक्टर कुछ बोल रहा है, मतलब दूसरा बंदा बोल रहा है, फिर भी इसमें आप देखो कि यही बोलता जा रहा है। अभी आपने देखा, तो हमको इसको बंद कराना है, इसको तब इतना ही बुलवाना है जितना इसको बोलना जरूरत है, उसके बाद हम दूसरे को बुलाएंगे। तो पहले हमें देखना है कि ये कहाँ तक इसको बोलना है, तो उसके लिए हम फिर से एक बार प्ले करते हैं।
अजी सुनते हो, अगर मैं वक्त होती तो लोग मेरी कितनी कदर करते ना।
हट
तो कुछ 139 या 140 के आसपास जो है इसने बोलना बंद कर दिया है। उसके बाद दूसरा शुरू करता है। तो हम क्या करेंगे, हम 139 पे ले आते हैं, ठीक है। 139 पे लाके यहाँ आप देखो दोस्तों टॉक के बगल में एक टिक मार्क है, ठीक है। इस टिक मार्क पे कर्सर रखना है और आई प्रेस करना है, ठीक है। तो आप देखो इसका कलर चेंज हो जाएगा। इसके बाद एक फ्रेम हम आगे करेंगे, एक फ्रेम ही आगे करते हैं ताकि वो दूसरे वाले का शुरू हो जाए, और यहाँ पे टिक को हटा देते हैं और फिर से यहीं पे आई प्रेस करते हैं, ठीक है दोस्तों। तो आप देखो ये दो, दो अलग अलग यहाँ पे शेप की ऐड हो गए, ठीक है। तो इसके बाद ये नहीं बोलेगा। तो एक बार हम फिर से ट्राई करते हैं।
अजी सुनते हो, अगर मैं वक्त होती तो लोग मेरी कितनी कदर करते ना।
हट, लोग तुझे
अब देख लिए कि इस, इस फ्रेम के बाद जब इसका बोलना बंद हो गया, इसने अब मुंह नहीं चलाया, ये बोलना बंद कर दिया इसने। अब इसके बाद ये जो 140 फ्रेम पे इसने बोलना बंद किया, उसके बाद देखते हैं कि अब ये कब बोलना शुरू करना है इसने, ठीक है। तो इसको थोड़ा आगे बढ़ाते हैं।
देख के डर जाते।
डर क्यों जाते?
यहाँ पे ये फिर से बोलना शुरू किया, कुछ 200 फ्रेम पे ये जाके बोलना शुरू किया है, ठीक है।
डर क्यों जाते?
तो अभी क्या करेंगे, हम 200 पे लाएंगे इसको, ठीक है। 200 पे लाने के बाद इसको अनटिक ही रखने देंगे और यहाँ पे दबाएंगे आई, ठीक है। अब देखो कुछ एक अलग सा निशान बन गया। उसके बाद एक फ्रेम आगे आएंगे, जस्ट एक फ्रेम आएंगे, ज्यादा नहीं, ठीक है। इतना आने के बाद आप इसको टिक करो और फिर दबाओ यहीं पे रख के आई, ठीक है। तो ये आपका अब इसके बोलने का यहाँ से शुरू हो जाएगा, मतलब इतना दूर हमने इसको बोलना बंद करा दिया। अब हम फिर से देख लेते हैं, ये देखो,
अजी सुनते हो, अगर मैं वक्त होती तो लोग मेरी कितनी कदर करते ना।
हट, लोग तुझे देख के डर जाते।
डर क्यों जाते?
क्योंकि लोग कहते।
ठीक है,
अजी सुनते हो?
ठीक है। तो आपने देख लिया होगा कि इसकी, इसको जहां जहां बोलना है वहां वहां हमने, अ, इसका की शेप ऐड कर दिया है और जहां नहीं बोलना है वहां पे हमने इसको ब्लैंक कर दिया है। तो दोस्तों अब हम दूसरे कैरेक्टर को यूज करेंगे बुलाने के लिए, जितना दूर हमने दूसरा कैरेक्टर को, अ, मतलब का डायलॉग है, ठीक है। तो इसके लिए हमने इसको सेलेक्ट कर लिया, इसको फ्रंट पे रख लिया। अब इसमें आप देखो यहाँ पे भी जब सेलेक्ट करोगे तो इसमें शेप की आ जाता है। आप बेसिक शेप की इसमें फिर से डाल दो, ये दूसरे कैरेक्टर का है। बेसिक के बाद फिर एक और आपको दबाना है और यहाँ पे इसका कुछ नाम कर देते हैं। तो मैं इसमें लिख देता हूँ टॉक टू, टॉक टू करके कुछ लिख देता हूँ, एंटर कर दिया। अब इसके बाद आपको क्या करना है, अगला स्टेप ये है कि आप इसको टैब दबाओ, टैब दबा के एडिट मोड पे जाओ और जो आपका माउथ है इसको बारी बारी शिफ्ट दबा के रखो और इसको सेलेक्ट कर लो।
इसको सेलेक्ट करने के बाद उसके बाद आपको एस दबाना है और जेड एक्सेस में इसको पूरा ऐसे करके खींच देना है, बहुत ज़्यादा मत खींचेगा, खराब हो जाएगा शेप। थ्री दबाइएगा, थ्री दबाने के बाद आपने देखा कि इसका शेप खराब हो गया, आर दबाइए और इसको कैसे भी करके इसको एडजस्ट करना है आपको ऐसे, ठीक है। इतना एडजस्ट करना है कि आपका ये ना लगे कि ये खराब हो गया है, ठीक है। ये हमने इसके मुंह को खोल दिया है, ठीक है। अब हम वापस आ गए दोस्तों, इसको भी बुलवाना है तो आई आई प्रेस कर दिया आपने। आप एक काम करो, अब इसके लिए भी आप यहाँ पे जाओ और यहाँ से आप ग्राफ एडिटर लो। ग्राफ एडिटर में जाने के बाद आप देखो यहाँ पे टॉक टू करके आ गया, ठीक है। सिंपल की पे जाओ, bake sound to F curve, और सेम साउंड उठा लो जो आपने तब उठाया था, मैंने उठा लिया। अगेन इसमें भी अगर आप प्ले करोगे तो ये इसमें बोलेगा नहीं, ठीक है।
अजी सुनते हो, अगर मैं वक्त होती तो लोग मेरी कितनी कदर करते ना।
हट, लोग तुझे देख के डर जाते।
ये पुराने वाले का कर रहा है, नए वाले का नहीं कर रहा है।
अजी सुनते हो, अगर मैं वक्त होती तो लोग मेरी कितनी कदर करते ना।
हट, लोग तुझे देख के डर जाते।
तो आपने ये देखा कि पहले वाले जो फ्रेम है सारे उसमें ये भी बोल रहा है, ये भी बोल रहा है। तो जब इसका टर्न है तो इसको चुप कराना है, जैसे कि इसका टर्न था तो इसको चुप कराया था, ठीक है। तो सबसे पहले हम फ्रेम नंबर वन पे आ जाएंगे, इसको सेलेक्ट करके फ्रेम नंबर वन पे आएंगे और इसको अनसेलेक्ट कर देंगे। अनसेलेक्ट करने के बाद यहाँ पे प्रेस करेंगे आई, ठीक है। इसके बाद हम देखेंगे कि कहाँ तक इसको नहीं बोलना है और इसको बोलना है। अब देखिए
करते ना।
140, 140 पे इसने बोलना शुरू किया है, 140 पे, ठीक है। तो हम क्या करेंगे, 139 पे ही जो है हम इसको सेलेक्ट करेंगे, 139 पे इसको अनसेलेक्ट ही रहने देंगे और आई दबाएंगे, ठीक है। उसके बाद 140 पे हम फिर से आएंगे जहां से इसने बोलना शुरू किया, और यहाँ आने के बाद इसको टिक करेंगे और फिर इसको दबा के आई दबाएंगे, ठीक है। तो अब देखिए आप, आपको मैं दिखाता हूँ।
अजी सुनते हो, अगर मैं वक्त होती तो लोग मेरी
तो अभी देखिए, अभी देखिए कि ये बोल रही है, ये बोल रही है, लेकिन ये चुप है।
कितनी कदर करते ना।
हट, लोग तुझे देख के डर जाते।
तो अब आपने देखा कि जब इसका चांस है तो ये बोल रहा है, ये नहीं बोल रही है।
डर क्यों जाते?
अब फिर देखिए दोनों बोलने लगे, तो इसका मतलब अब फिर जब ये बोलने लगेगी तो इसे हमें चुप कराना है। तो
डर क्यों जाते?
क्योंकि लोग कहते देखो कितना बुरा वक्त आ रहा है।
अजी सुनते हो, अगर मैं वक्त होती तो लोग मेरी कितनी कदर करते ना।
हट, लोग तुझे देख के डर जाते।
डर क्यों जाते?
क्योंकि लोग कहते देखो कितना बुरा वक्त आ रहा है। <laughs>
तो देख लिया आपने कि इसको मतलब हमने दोनों को अकॉर्डिंगली सेट कर दिया कि कब किसका मतलब की फ्रेम बोलेगा और कब किसका नहीं बोलेगा, मतलब कब कौन सा कैरेक्टर बोलेगा और कब कौन सा कैरेक्टर नहीं बोलेगा। तो इसी तरीके से आप अपने कि बड़े से बड़े जो है आप Videos बना सकते हो और बड़ा सा बड़ा animation डाल सकते हो इसी तरीके से जैसे मैंने आपको बताया है। तो दोस्तों अब हम क्या करते हैं, अब हम इसको, इसको जो है इसके सामने ले आते हैं, ठीक है, क्योंकि अब, अब हम थोड़ा सा animate करके भी देखेंगे। तो इसको इसके सामने लाने के लिए हम जी प्रेस करेंगे, लेकिन मैं साथ साथ बोल दूं कि इसकी शेप की, इसकी जो वो है क्या बोलते हैं armature, उसको भी जरूर सेलेक्ट कर लीजिएगा, क्योंकि मे भी आपका फिर शेप बिगड़ जाएगा, ठीक है। जी प्रेस, प्रेस कीजिए, X axis press, Y Z axis press कीजिए और सामने ले आइए, ये आगे ले आइए इसको। आगे लेने के बाद आर दबा के इसको ऐसे रोटेट कर लीजिए इसके तरफ, ठीक है। थोड़ा इसको जी दबा के इसके सामने कर लेते हैं। तो ऐसा कुछ इसके आप दोनों आपस में आमने सामने रहें, ऐसा करना है हमको, ठीक है। इसका armature को मैं फिर फिलहाल हाइड कर लेता हूँ, काम करना है मुझे इस पर इसलिए, नहीं तो डिस्टर्ब करेगा मेरे को, ठीक है। और इसका लाइटिंग को हमको सेट करना है। इसके बाद इसकी लाइटिंग है ना, आप देख सकते हो लाइट सही नहीं है, तो लाइटिंग पूरा यहाँ पे लेके आना है हमको। इस इधर को छांव आ रहा है और सही से लाइट नहीं आ रहा, तो हम क्या करेंगे, सन को डुप्लीकेट कर लेते हैं डी दबा के, शिफ्ट डी दबा के इस तरफ ले आते हैं और इसको डबल आर दबा के इसको अपने कैरेक्टर की तरफ लेके चले जाते हैं। तो इतना होने के बाद आपको क्या करना है, जीरो प्रेस करना है अपने नंबर पैड पे। इसके बाद यहाँ पे I N दबाना है, एन दबाने के बाद व्यू में जाना है और लॉक कैमरा टू व्यू कर देना है। उसके बाद आप इसको अपने कैरेक्टर को यहाँ से एडजस्ट कर लेना है अकॉर्डिंगली, जैसा आपको जिस तरीके से चाहिए उस हिसाब से। अब कैमरे को यहाँ से सेलेक्ट कर लीजिए। कैमरे को सेलेक्ट करने के बाद आई दबाइए और ये लोकेशन रोटेशन स्केल पे जाके सेलेक्ट कीजिए। ये करने के बाद आप देखो यहाँ पे एक की फ्रेम इंसर्ट हो गया, मतलब कैमरा हमारा अभी इसको फोकस करेगा, ये ऐसा कुछ इसका मतलब है, ठीक है। इसके बाद आप क्या करो, आप चेक करो प्ले करके।
अजी सुनते हो, अगर मैं वक्त होती तो लोग मेरी कितनी कदर करते ना।
तो मान लीजिए इसके बाद अब इसको 140 तक इसने बोला, 141 फ्रेम पे इसको बोलना है इसको, ठीक है। तो अब 140 पे जाइए और 140 पे आप एक बार आई प्रेस कीजिए और फिर लोकेशन रोटेशन स्केल को यहाँ पे कर दीजिए क्लिक। उसके बाद एक फ्रेम आगे जाइए और उसके बाद आप इसको आ, कैमरे को इसके तरफ ले आइए, ठीक है, इसके तरफ ले आइए। और इसके बाद आपको क्या करना है, इसके बाद आप इसको फिर से आप आई प्रेस कीजिए और लोकेशन रोटेशन स्केल को क्लिक कर दीजिए। अब मान लीजिए दोस्तों कि आगे ये कब बोलता है, जैसे कि
हट, लोग तुझे देख के डर जाते
मान लीजिए कि 200, 200 फ्रेम के बाद ये फिर से बोलने लगती है लेडी, तो हमको अब अगला जो है यहाँ पे जाके फिर से करना है, इस इसको दिखाना है। तो इस टू टू हंड्रेड पे मैं क्या करता हूँ, 200 पे टू हंड्रेड पे यहाँ आया, आई प्रेस किया, लॉक रोटेशन स्केल को क्लिक सेलेक्ट किया, उसके बाद एक फ्रेम और आगे आया। उसके बाद अब मैं क्या करूंगा कि मैं कुछ याद कुछ सीन ऐसा बनाऊंगा कि कुछ इस तरीके से बना देते हैं इस तरफ से, ठीक है। और इसके बाद फिर आई दबाइए और लोकेशन रोटेशन स्केल को फिर से सेलेक्ट कर लीजिए। उसके बाद देखिए,
डर क्यों जाते?
क्योंकि लोग
क्योंकि अगला बार फिर से ये बोल रहा है, फिर से इसके बाद ये बोल रहा है, तो कितने कौन से वाले फ्रेम पे बोल रहा है ये,
लोग कहते क्योंकि
कुछ 231 के आसपास ये बोल रहा है, ठीक है। तो 231 पे हम इसको फिर से इसके पास लाएंगे, तो फिर हम आई दबाते हैं, 231 पे दबाएंगे आई, हाँ आई दबाते हैं और लोकेशन रोटेशन स्केल को सेलेक्ट कर लेते हैं। इसके बाद हम इसको कुछ इस तरीके से इसको बुलवा लेते हैं यहाँ से, ठीक है, ठीक है। अब इसके बाद फिर से आई दबाइए, एक फ्रेम आगे ले लेते हैं 2 पे, इसके बाद इसको हम करते हैं, ये एक फ्रेम लेके करना था हमको, और इस टाइप से हम कुछ रख लेते हैं, इसको एडजस्ट कर लेते हैं। और अब हम फिर आई दबाते हैं और लोकेशन रोटेशन स्केल को फिर इनेबल कर देते हैं।
क्योंकि लोग कहते देखो कितना बुरा वक्त आ रहा है। <laughs>
ठीक है, अब एक बार पूरा प्ले करके देखते हैं।
अजी सुनते हो, अगर मैं वक्त होती तो लोग मेरी कितनी कदर करते ना।
हट, लोग तुझे देख के डर जाते, क्योंकि लोग कहते देखो कितना बुरा वक्त आ रहा है।
डर क्यों जाते?
<laughs>
तो इस तरीके से आप कैमरे को रोटेट करा करा के आप एनिमेटेड सीन बना सकते हो अपने कैरेक्टर में, कितना भी लंबा। अब दोस्तों इसी के साथ हम लोग जो है इस कैरेक्टर को animate भी कर सकते हैं। तो इसके लिए एक काम करते हैं, इनका armature जो है हम एक्टिवेट कर देते हैं दोनों का, ठीक है। तो armature एक्टिवेट होने के बाद इसका नहीं है, ये ये भी नहीं है, ये आ गया, ठीक है। ये होने के बाद अब क्या करेंगे, अब मैं बस देखूंगा कि किस पोजीशन में मुझे इसको इसको animate कराना है और क्या animate कराना है। तो बोन सेलेक्ट करने के बाद हम पोज मोड पे आ जाते हैं। उसके बाद जिसको भी आपको रोटेट कराना है उस बोन को सेलेक्ट कर लीजिए। फॉर एग्जांपल अभी मैं इसको सेलेक्ट कर लेता हूँ, ये वाला जो अपना फेस वाला बोन है। इसके बाद यहाँ पे आई प्रेस कीजिए और लोकेशन रोटेशन स्केल को सेलेक्ट क्लिक कर दीजिए। इसके बाद जस्ट एक या दो फ्रेम आगे आके, ठीक है, इसके बाद इसको थोड़ा सा रोट आप कर सकते हो, कुछ इस टाइप से कुछ सेलेक्ट अपने एक्शन ले लिया, ठीक है। उसके बाद फिर आई दबाया और लोकेशन रोटेशन स्केल को आपने क्लिक कर दिया। इसके बाद आप अगले फ्रेम पे आ जाइए, मान लीजिए कुछ यहाँ आ गए, पहले वाले फ्रेम को सेलेक्ट कर लीजिए, उसके बाद शिफ्ट डिलीट कीजिए, शिफ्ट डिलीट नहीं शिफ्ट डी, और यहाँ पे उस फ्रेम को आप डाल दीजिए। दोस्तों हम प्ले करके एक बार देख लेते हैं। तो मैं फर्स्ट फ्रेम पे चला गया,
अजी सुनते हो, अगर मैं वक्त होती। अजी सुनते हो, अगर मैं
आपने देखा ये बहुत स्पीड में इसने गला हिलाया। तो इसको थोड़ा सा हम चेंज करते हैं पोजीशन को, तो इसको हम ग्रैब करके और इसको थोड़ा सा डिस्टेंस दे देते हैं ताकि ये थोड़ा सा सही उस पर मतलब गैप लेके काम करे। अब देखो
अजी सुनते हो, अगर मैं वक्त
आपने देखा इसने गला ऐसे करके हिलाया, थोड़ा टेढ़ा करके, ठीक है। इसी साथ साथ आप हाथ के भी बोन को ले सकते हो, सेलेक्ट कर सकते हो, ठीक है। और वो, और जब वो गला हिला रही है, ठीक है, उसी समय मैं हाथ को भी करता हूँ। मान लीजिए तो 35 पे, और मैं 35 पे इसको आई दबाया और लोकेशन रोटेशन स्केल को क्लिक कर दिया, फिर थोड़ा सा कुछ इतने पे जाके उसके बाद हमने आर दबाया, आर दबाया और कुछ ऐसा करके कर दिया। करने के बाद आई दबाते हैं और रोटेशन लोकेशन स्केल को फिर से कर देते हैं। उसके बाद पहला वाला ले लेते हैं, ठीक है, शिफ्ट डी दबाते हैं और थोड़ा सा आगे किसी फ्रेम पे डाल देते हैं। अब देखते हैं प्ले हो रहा है, क्या चेंज कर रहा है।
अजी सुनते हो?
ठीक है, तो आपने देखा हाथ और, हाथ और गला दोनों ही इसने चेंज किया। थोड़ा सा आप दूसरे कैरेक्टर को भी हम कर लेते हैं कुछ चेंज,
हट, लोग तुझे देख के
ठीक है। लेकिन आ, अब इसने बोला, अब इसको कैसे करना है, अब अगला वाला आ गया तो अगले वाले को हम कुछ करते हैं ऐसे ही। आ, अब लोग तुझे जब बोल रहे हैं तो यहाँ पे क्लिक करते हैं, मान लीजिए इसके इस हाथ को, ठीक है।
लोग
पोज मोड से हटते हैं पहले ऑब्जेक्ट मोड पे, इसके बोन को सेलेक्ट करते हैं, उसके बाद जाते हैं पोज मोड पे, उसके बाद जिसको मूव कराना है उसको पकड़िए, रोटेशन लोकेशन स्केल दबाइए, उसके बाद थोड़ा सा डिस्टेंस लीजिए, फिर उसको रोटेट कीजिए।
लोग तुझे देख के डर
और जब ये हाथ उठा रहा है तो उस समय इसका भी गला, मैं चाहता हूँ कि गला ये बोले, तो इसका भी ये पकड़ लेते हैं और पहले यहीं पे रोटेशन लोकेशन स्केल कर दिया, उसके बाद एक फ्रेम, दो फ्रेम, तीन फ्रेम जो भी है आगे करके, फिर इसको आर दबा के कुछ ऐसा, और फिर आई दबा के रोटेशन लोकेशन स्केल, ये फ्रेम सेलेक्ट कीजिए, शिफ्ट डी दबाइए, यहाँ ले आइए, अब प्ले करके देखते हैं,
हट, लोग तुझे देख के डर जाते।
ठीक है।
लोग तुझे देख के डर जाते।
अजी सुनते हो?
तो आपने देखा होगा एक्शन, एक्शन समझ में आ गया होगा कि किस तरीके से हम एक्शन करते हैं, किस तरीके से बोलते हैं और किस तरीके से डायलॉग बोलते बोलते हाथ पैर और मुंह को एक्शन कराते हैं। तो मैं tutorial के पॉइंट ऑफ व्यू से बताया हूं, आप लोग आराम आराम से करेगा, क्लियर आपको, आप लोगों को animate हो जाएगा वीडियो। और इस वीडियो में थोड़ा सा ट्रिकी है ये वीडियो, इसमें थोड़ा सा धीरे धीरे आप समझिए, पॉज कर करके देखिए, हो सकता है कि एक बार में आपको क्लियर ना हो, है ना, पॉज कर करके देखिए, समझ में आ जाएगा। तो दोस्तों अब हम अपने इस सीन में एक, मतलब इस कैरेक्टर के पीछे एक सीन बनाते हैं, अच्छा सा बैकग्राउंड डालते हैं। तो बैकग्राउंड डालने के लिए आप जो है बैकग्राउंड बना भी सकते हो अपने यहाँ पे, और आप बना बनाया बैकग्राउंड डाउनलोड भी कर सकते हो। यहाँ पे मैं जो करने वाला हूँ वो मैं H D R I file use करने वाला हूँ, क्योंकि अगर मैं अभी बैकग्राउंड बनाऊंगा तो वीडियो बहुत बहुत ज़्यादा लंबा हो जाएगा। तो अभी मैं इस वीडियो को उतना लंबा नहीं होने देना चाहता, कभी किसी टाइम और बैकग्राउंड बनाने वाला वीडियो भी हम बना लेंगे, नेक्स्ट वीडियो को ही ले आएंगे। तो फिलहाल मैं H D R I file use करने वाला हूँ बैकग्राउंड में। तो अगर आपको भी अगर अच्छा लगे, क्योंकि उससे बहुत ही अच्छे इमेजेस मिलते हैं उसमें, और आप अच्छे से मतलब पूरा जेन्युइन एक्चुअल बैकग्राउंड की तरह आपको दिखता है। तो अगर आपको भी चाहिए तो आप डिस्क्रिप्शन में उसका वेबसाइट का लिंक मैंने दे दिया है, आप वहां से डाउनलोड कर सकते हैं जाके। तो इसमें हम वर्ल्ड प्रॉपर्टी में चले जाते हैं, ऐड पे जाते हैं। ऐड करने के बाद आप यहाँ पे, मैं पहले तो वर्ल्ड कर देता हूँ। यहाँ पे आप देखो सरफेस में आप देखो तो बैकग्राउंड ही रहेगा, कलर में देखो कि ये ब्लैक कलर है, इसे नहीं छेड़ना है। इसके बगल में एक जो गोल सा बना है उस पर क्लिक करना है और यहाँ पे एनवायरनमेंट टेक्सचर पे जाना है। ये करने के बाद आपको क्या करना है, इसको फाइल को ओपन करना है और आप अपने उस वाले फोल्डर पे जाइए जिसमें आपने अपना ये जो H D R I file है रखा है। जैसे कि मैंने देखो यहाँ पे बहुत सारे एच डी I file लेके रखा हुआ है, इसमें से मैं अभी इस वाले जो सीन में यूज करने वाला हूँ, ये होटल रूम का मैं यूज करने वाला हूँ। तो ये मैंने ओपन किया और एक दो तीन बस ये हो रहा है और ये हमारा होटल रूम आ गया। आप देखो ये होटल रूम हमारा आ गया। अब हमें अपने कैरेक्टर को अकॉर्डिंगली एडजस्ट करना है।
ठीक है दोस्तों, हमने आसानी से एक अच्छा सा वीडियो बना लिया है। अब हम इसको रेंडर कर लेते हैं। तो उसके लिए हमको रेंडरिंग, रेंडर प्रॉपर्टी पे आना है, इस वाले पे। तो जब आउटपुट फोल्डर में आप आ जाओगे, नीचे आप यहाँ पे जो लोकेशन है, लोकेशन चेंज करके आप डेस्कटॉप कर दो और एक फाइल का नाम डाल दो। जैसे कि मैंने लिखा है M J O M J O V I D E O video, कुछ इस टाइप से एक्सेप्ट कर लेते हैं। इसके बाद हमारा नीचे ये जो फाइल फॉर्मेट है यहाँ पे क्लिक करेंगे, F F M P E G video format click करेंगे। दोस्तों अगर अब हम यहाँ पे करते हैं रेंडरिंग तो आप क्या, क्या होगा मालूम है, इसमें सिर्फ वीडियो वीडियो रेंडर होगा, जो हमने साउंड डाला है वो साउंड रेंडर नहीं होगा। तो उसके लिए आपको एनकोडिंग पे आना है और एनकोडिंग पे आने के बाद नीचे जो है आपको यहाँ पे ऑडियो दिख जाएगा, यहाँ ऑडियो है, इस ऑडियो को क्लिक करना है। जहाँ पे नो साउंड ऑडियो है वहाँ पे एम पी थ्री क्लिक कर देना है। अब इतना करने के बाद दोस्तों रेंडर पे आइए और रेंडर Animation पे क्लिक कर दीजिए। अब ये देखिए दोस्तों रेंडरिंग शुरू हो गई है। अब ये थोड़ा टाइम लगेगा रेंडर होने में। तो दोस्तों देखिए यहाँ पे आपको ये टाइम दिख रहा होगा, फ्रेम, फ्रेम जैसे 19 है, ये 20 हो गया, और यहाँ पे टाइम की वैल्यूज। तो दोस्तों इसमें बहुत टाइम लगेगा ये रेंडर होने में। थोड़ा सा रेंडरिंग का स्पीड बढ़ाने के लिए मैं कभी और वीडियो बना दूंगा। तो जब तक रेंडर होता है दोस्तों तब तक मैं वीडियो को पॉज कर देता हूँ। तो दोस्तों देखिए रेंडरिंग खत्म हो गया है। अ, करीब 340 फ्रेम था इस पूरे छोटे से वीडियो में। ये कुछ 14 सेकंड का वीडियो था दोस्तों और कुछ ढाई मिनट लिया है मेरे को इसको रेंडर होने में, ठीक है, क्योंकि मेरा सिस्टम थोड़ा स्लो है तो इस वजह से रेंडरिंग टाइम ज़्यादा लगा है। तो रेंडरिंग हो गया है दोस्तों। चलिए मैं आपको ये देखो, ये वीडियो है जो रेंडर होके आया है, मैं आपको दिखा देता हूँ इसको प्ले करके।
अजी सुनते हो, अगर मैं वक्त होती तो लोग मेरी कितनी कदर करते ना।
हट, लोग तुझे देख के डर जाते,
डर क्यों जाते?
क्योंकि लोग कहते देखो कितना बुरा वक्त आ रहा है। <laughs>
तो देखा दोस्तों आप लोगों ने कि फाइनली हमने कर दिया और हमने पूरा animate किया, पूरा वीडियो अच्छे से बनाया। तो अब मैं सेव कर दिया इसको ताकि कभी भी मैं इसको यूज़ कर सकता हूँ किसी भी, किसी भी वो, आ, मतलब वीडियो बनाने के लिए, है ना दोस्तों।
तो दोस्तों डेफिनेटली आप लोगों को ये वीडियो पसंद आया होगा। ये वीडियो थोड़ा लंबा हुआ लेकिन ये पूरा कंप्लीट tutorial वीडियो था। इस वीडियो को एक लाइक देना है आप लोगों को, चैनल को सब्सक्राइब करना है बेल आइकन दबा के, और इस वीडियो को शेयर करना है अपने फ्रेंड्स, फैमिली और सोशल मीडिया अकाउंट्स पे। नेक्स्ट वीडियो में मिलूंगा दोस्तों, तो तब तक के लिए enjoy, keep learning, stay safe, bye bye.